साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग जो आगामी परीक्षाएं होनी है आर ओ ए आर ओ 2023 की प्रारंभिक परीक्षा और आपकी UPPCS 2024 की परीक्षा होनी है, उसी को ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो अभी परीक्षाएं कराई हैं 2023-24 के वर्ष में जो परीक्षाएं हुई हैं, मतलब इन परीक्षाओं से पहले जो भी परीक्षाएं आपकी हुई 2023-24 के ईयर में, उन परीक्षाओं में जो GS के प्रश्न, सामान्य अध्ययन और करंट अफेयर के प्रश्न पूछे गए हैं, उन प्रश्नों या उन परीक्षाओं के प्रश्न पत्र को हम लोग देखने का प्रयास करेंगे, जिससे ये आपके लिए आर ओ ए आर ओ और UPPCS की परीक्षा में काफी लाभदायक साबित होंगे, क्योंकि आयोग के पूछे हुए प्रश्न हैं तो इनके रिपीट होने की संभावना बहुत ज्यादा रहती है। तो चलिए यहां पर हम लोग आज के वीडियो में जो बात करेंगे वो general studies and dental surgery, dental surgery समेत जो प्रश्न पत्र 2023 में हुआ था उसी का यहाँ पे प्रश्न पत्र है, जिसमें हम लोग जो जनरल स्टडीज के इसमें 30 प्रश्न पूछे गए हैं, प्रश्न नंबर 1 से लेकर प्रश्न नंबर 30 तक, इन 30 प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर देखेंगे, जिसमें आपके GS के प्रश्न हैं, 2-3 आपके मैथ के प्रश्न हैं और करंट अफेयर के प्रश्न हैं, और काफी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं ये। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। चूंकि ये देखिए ये पेपर पूरा आपका इंग्लिश में है, परंतु आप इसको जो है हिंदी इंग्लिश दोनों में आराम से समझ सकेंगे। तो चलिए पहले प्रारंभ करते हैं पहले प्रश्न से। Which of the following article in the Indian Constitution deals with the provision of the abolition of untouchability? मतलब कि जो आपका अस्पृश्यता का अंत से संबंधित जो अनुच्छेद है भारतीय संविधान में वो कौन सा है? तो यह है आपका आर्टिकल 17 या अनुच्छेद 17 है। वहीं आर्टिकल 18 में क्या दिया गया है? इसमें उपाधियों का अंत अर्थात एवोल्यूशन ऑफ टाइटल्स दी है। वहीं आर्टिकल 20 में क्या है? आर्टिकल 20 में अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण है, या इंग्लिश में कहें तो protection in respect of conviction for offence है। वहीं आर्टिकल 21 में क्या है? इसमें प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण है, अर्थात इंग्लिश में कहें तो protection of life and personal liberty है। ठीक है, तो ये चीजें हैं। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। दो लिस्ट दी गई हैं, इन दोनों लिस्टों को हमें मैच करना या दो सूचियां दी गई हैं इन्हें हमें सुमेलित करना है। एक तरफ आपके प्लेसेस हैं, दूसरी तरफ लीडर है, मतलब एक तरफ आपके स्थान दिए गए हैं और दूसरी तरफ उसका नेतृत्व करने वाले नेता कौन है। ये आपके अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति होती है उससे संबंधित प्रश्न है। ठीक है, तो देखिए लखनऊ में जो केंद्र था, लखनऊ में यहाँ का नेतृत्व किसने किया था? तो हजरत महल ने, हजरत महल ने किया था, दो से मिला दीजिए। कानपुर में नाना साहब ने किया था, तो वन से मिला दीजिए। बरेली में, बरेली में किसने किया था? तो बरेली में जो है आपका खान बहादुर खान ने, किसने किया था? खान बहादुर खान ने किया था। ठीक है, तो इसको चार से मिला दीजिए। और फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला ने किया था, मौलवी अहमदुल्ला, अर्थात तीन से मिला दीजिए, तो आपका two one four three, two नहीं नहीं एक सेकेंड, हाँ टू वन फोर थ्री हो जाएगा, टू वन फोर थ्री अर्थात आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है which one of the following Indian festivals was declared to be a state holiday in Pencil Pennsylvania in United State. United State का जो एक राज्य है पेंसिल्वेनिया, यहां पर किस एक भारतीय, भारतीय त्योहार को जो है को छुट्टी घोषित किया गया है, स्टेट हॉलिडे मतलब राज्य अवकाश घोषित किया गया है, किस त्योहार के उपलक्ष्य में, ये प्रश्न है यहाँ पे। तो देखिए ये दीपावली के लिए किया गया, किसके लिए? दीपावली के लिए घोषित किया गया। अगला है the area of a circle in 38.5 centimetre square, square centimetre, its circumference is कितना है, मतलब इसका हमें सरकमफ्रेंस अर्थात हिंदी में कहें तो परिधि हमें बताना है। इसका क्षेत्रफल दिया गया है, एरिया दिया गया है। तो देखिए सर्किल का जो एरिया होता है उसका फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। आर जो होता है आपका रेडियस या हिंदी में कहें तो त्रिज्या होती है। यदि आप pi r square equal 38.5, 38.5 को सॉल्व करेंगे, पाई की वैल्यू 22/7 रख करके, तो आपका, आप इसको सॉल्व करिए, फिर यहां से आप जो है आर की वैल्यू निकाल लेंगे, आर की वैल्यू निकाल लेंगे तो आर की वैल्यू आपकी आ जाएगी कितनी, ये आ जाएगी सेवन बाई टू। आर की वैल्यू जो है रेडियस आपका सेवन बाई टू आ जाएगा। अब सरकमफ्रेंस पूछा तो सरकमफ्रेंस जो होता है आपका क्या होता है, टू पाई आर होता है, टू पाई आर होता है तो टू इंटू पाई, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन है, इंटू are की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू है आपकी सेवन बाई टू, तो टू से टू यहां कैंसिल हो गया, सेवन से सेवन यहां कैंसिल, ट्वेंटी टू बचेगा, तो ये आपको ट्वेंटी टू सेंटीमीटर हो जाएगा। Which of the following gases are usually filled in tungsten, tungsten light bulb, इसमें कौन सा होता है, नाइट्रोजन और आर्गन का जो मिश्रण होता है इसको इसमें भरा जाता है। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि who among the following started Young Bengal movement, जो यंग बंगाल मूवमेंट था वो किसके द्वारा चलाया गया था, तो इसको जो है हेनरी एल वी डेरोजियो जो थे इनके द्वारा चलाया गया था। ठीक है, तो इस चीज को यहां याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, यहां मैथ का प्रश्न इसको छोड़ दीजिए। अगला है industrial, industrial policy in Indian before India before 1991 was essentially a, मतलब जो 1951 की जो औद्योगिक नीति लाई गई भारत में, उसके पहले जो नीति थी भारत की वो कैसी थी, the pro public sector policy थी, प्रो पब्लिक सेक्टर पॉलिसी, पॉलिसी थी, मतलब सार्वजनिक क्षेत्र के मतलब टेंटेड थे, सार्वजनिक क्षेत्र के समर्थन में पॉलिसी थी। ठीक है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है फायरिया, फायरिया जो फायरी, फायरिया होता है आपका दांत संबंधित, डिजीज इज कॉज्ड बाय, ये रोग जो होता है दांत में जो आपके सड़न हो जाती है, ये किसकी वजह से होता है, तो यह एक प्रोटोजोआ की वजह से होता है जिसका नाम होता है आपका इंटामोविया जिंगी विलीज। इसको आप जिस प्रकार से उच्चारण कर सकते हैं आप अपने हिसाब से उच्चारण इसका कर लीजिए। ठीक है, तो डी ऑप्शन है। अगला है through which of the following, through which of the following countries equator does not pass, मतलब जो चार देश दिए गए इनमें से किन देशों से होकर के विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है। तो देखिए ये चार के चारों देश जो हैं आपके अफ्रीका कॉन्टिनेंट से संबंधित हैं। इनमें से गैबोन, कांगो, गैबोन और कांगो से होकर के आपकी इक्वेटर या विषुवत रेखा गुजरती है, परंतु तंजानिया और साउथ सूडान, साउथ सूडान से नहीं गुजरती है। ध्यान रखिएगा, तंजानिया और साउथ सूडान से ये रेखा नहीं गुजरती है, ठीक है। तो यहां पर आपका कौन कहां से नहीं गुजरती है, तो तीन और चार हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। देखिए जो इक्वेटर है वो अफ्रीका के जिन्हें देशों से गुजरती है उनके नाम क्या है, वो है आपके Gabon, Congo, Zaire, Uganda, Kenya, Somalia, इन देशों से होकर गुजरती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि with reference, with reference to, ये इनका नाम है मार्केटा बाड्रा उशोवा, ये टेनिस प्लेयर हैं। A tennis player, which of the following statement is are is या आर करेक्ट. दो सेंटेंस दिए गए हैं, दो कथन दिए गए हैं। पहला है सी is from Slovakia, वो स्लोवाकिया से संबंधित है, ये कथन सही है, ये स्लोवाकिया की है। दूसरा, she became the first unseeded player to win the women's singles at Wimbledon, मतलब कि ये अनसीडेड मतलब क्या है, ये गैर वरीयता प्राप्त, ये गैर वरीयता प्राप्त पहली खिलाड़ी हैं जिन्होंने विंबलडन में महिला एकल का खिताब जीता। विंबलडन का जो खेल होता है, विंबलडन टेनिस से संबंधित है, ये इसका महिला एकल का खिताब इन्होंने जीता है। ये गैर पर, गैर वरीयता प्राप्त पहली महिला है, तो ये कथन भी आपका सही है। दो के दोनों कथन यहां पर सही है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, दो लिस्ट दी गई है या दो सूचियां दी गई हैं, एक तरफ नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है, दूसरी तरफ राज्य है, मतलब किस स्टेट से संबंधित है। देखिए Indira Gandhi national park, Indira Gandhi national park ये अन, इसे अन्नामलाई नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं। अन्नामलाई नेशनल पार्क, इसी को इंदिरा गांधी नेशनल पार्क कहते हैं। ये आपका कहाँ पे है? तो ये आपका तमिलनाडु में। कहाँ पर है? तमिलनाडु में, तो तीन से मिला दीजिए। वहीं इंद्रावती, इंद्रावती कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में, दो से मिला दीजिए। सिंगा, सिंगालिया, सिंगाली, गलीला ये कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में, वन से मिला दीजिए। श्री वेंकटेश्वर, वेंकटेश्वरा ये कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में है, तो चार से मिला दीजिए। तो आपका क्या हो जाएगा? आपका हो जाएगा three two one four, three two one four, three two one four कौन सा ऑप्शन है? तो आपका बी ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला है in which city, in which city of India centre for DNA fingerprinting and diagnostic is situated. जो ये संस्था है, ये केंद्र है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग एंड डायग्नोस्टिक, ये इसका केंद्र या मुख्यालय कहां पर है, ये कहां स्थित है? तो ये तेलंगाना के हैदराबाद में है। कई बार प्रश्न पूछा गया है, तेलंगाना के हैदराबाद में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Who among the following is the father of Indian economic planning. जो भारतीय कह सकते हैं अर्थव्यवस्था की प्लानिंग का जो पिता किसे कहा जाता है, father of Indian economic planning, तो ये एम विश्वेश्वरैया को, ये इंजीनियर थे, एम विश्वेश्वरैया इन्हें ही कहा जाता है। How many agro एग्रो क्लाइमेटिक जोन, कृषि जलवायु क्षेत्र, हिंदी में कहें तो कृषि जलवायु क्षेत्र कहेंगे। तो how many agro climatic zones are categorised in India by the planning commission, जो योजना आयोग रहा है इसके अनुसार भारत को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में या जलवायु जोनों में बांटा गया है? तो ध्यान रखिएगा पंद्रह जोनों में बांटा गया। कितने? पंद्रह जोनों में। वहीं यदि यहां पर उत्तर प्रदेश का आता कि उत्तर प्रदेश को कितने बांटा गया, तो उत्तर प्रदेश को कुल नौ जोन में बांटा गया है। आगे बढ़ते हैं, पोलन ग्रेन्स, पोलन ग्रेन्स जो परागकण होते हैं, pollen grains is in a flower produce in, मतलब जो फूल में परागकण होते हैं वो कहां से उत्पन्न होते हैं? तो ये आपके पिस्टिल, पिस्टिल मतलब हिंदी में इसे जयांग कहते हैं, क्या कहते हैं? जयांग कहते हैं। तो इसका जो परागकोश इसके टॉप पे होता है वहां से ये प्रोड्यूस होते हैं, उत्पन्न होते हैं। अगला है from which of the following dynasties, जो आपके कह सकते हैं वंश हैं, dynasties of Vijayanagar empire, Raja Krishnadev Raya belong to. देखिए आपका जो विजयनगर एम्पायर साम्राज्य, वहां पे चार डायनेस्टी पाई जाती है, ठीक है, तुलबुल, सुलू, अरुबेडु, संगम। तो संगम सबसे पहले आता है। तो इन चारों डायनेस्टी में से या इन चारों वंशों में से जो आपके यहाँ के राजा थे राजा कृष्णदेव राय, वो किस डायनेस्टी से संबंधित थे? तो ये तुलुव राजवंश से, तुलुव वंश से संबंधित थे, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है who lead the development of India's first super computer Param, जो भारत का पहला सुपर कंप्यूटर जिसका नाम परम है, उसको किसने उसको डेवलप करने में किसने नेतृत्व निभाया था, किसने लीड किया था? तो इनका नाम क्या है? Professor Vijay P Bhatkar, professor Vijay P Bhatkar है, डी ऑप्शन। अगला है who among the following, who among the following was the chief guest at the seventy fourth Indian Republic Day parade 2023। जो सेवेंटी फोर्थ इंडियन रिपब्लिक डे हुआ वो 2023 में हुआ था, 2023 में, ठीक है। तो इसके जो कह सकते हैं मुख्य अतिथि थे वो मिस्र के राष्ट्रपति Abdel Fattah al Sisi, Abdel Fattah al Sisi मिस्र के, ठीक है। जबकि 2024 का जो अभी होने वाला है उसके कौन है? तो इसके जो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं, मैं फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं उनको मुख्य चीफ मतलब चीफ गेस्ट बनाया गया है। पहले जो है अमेरिका के यूएसए के जो बाइडन को बनाया जा रहा था, परंतु कुछ कारणों से उन्होंने आने में असमर्थता व्यक्त की। फिर आपको यहाँ के जो फ्रांस के माइक्रो करके जिनका नाम है उनको बनाया गया है। आगे बढ़ते हैं, which one of the following countries has the least un un urbanised population, मतलब सबसे कम नगरीकरण जो में पॉपुलेशन है वो कहां पर है इन चारों राज्य, चारों देशों में। तो देखिए यदि आप परसेंटेज देखें तो पाकिस्तान में कितना है, मतलब नगरीकरण, पाकिस्तान में नगरीकरण जो है वो 36.7% है, चाइना में जो है 59.7 है, 59.2 है, सॉरी 59.2 है, जापान में कितना है 91.6 है परसेंट, ठीक है, इंडिया में कितना है 34.0% है। तो आप चारों में कंपेयर करें सबसे कम किसमें है, सबसे कम लिस्ट जो है आपका इंडिया में है, तो ए डी ऑप्शन हो जाएगा। Which of the following is not correctly matched, author और बुक में, मतलब लेखक दिए गए और किताब दी गई है, कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना है। पहला कालिदास, कालिदास ने ऋतु, ऋतु संहार, ये जो आपका है ऋतु संहार, ऋतु संहार, इसकी रचना की थी, सही है। आपका बाणभट्ट, बाण भट्ट, इन्होंने कादम्ब-, कादम्बरी की रचना की थी, सही है। शूद्रक, शूद्रक ने जो है देवीचंद्र गुप्तम की रचना नहीं की थी। देवीचंद्र गुप्तम की रचना किसने की थी? विशाख दत्त ने की थी। देवीचंद्र गुप्तम की रचना विशाख दत्त ने की थी, शूद्रक नहीं। शूद्रक की रचना क्या है? मृच्छकटिकम, इनकी रचना मृच्छकटिकम है, तो सी ऑप्शन आपका सही नहीं है। हर्षवर्धन की रचना क्या है? नागानंद है। नागानंद जो है, नागानंद रत्नावली, ये हर्षवर्धन की रचना है, ठीक है। Mycology is the scientific study of, जो माइकोलॉजी होता है किसके वैज्ञानिक अध्ययन को कहते हैं? तो जो फंगी होते हैं, फंगस, फंगी के ए, कह सकते हैं साइंटिफिक स्टडी को माइकोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? माइकोलॉजी। जबकि एल्गी के, एल्गी के साइंटिफिक, साइंटिफिक स्टडी को क्या कहते हैं? इसे फाइकोलॉजी कहते हैं। एल्गी के साइंटिफिक स्टडी को फाइकोलॉजी कहते हैं। वायरस के साइंटिफिक स्टडी को क्या कहते हैं? वायरोलॉजी, वायरोलॉजी कहते हैं। V I R O L O G Y, virology, ठीक है। वहीं बैक्टीरिया के, बैक्टीरिया के यदि आप कहें इसके स्टडी, साइंटिफिक स्टडी को क्या कहते हैं? बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं, बैक्टीरियोलॉजी। आगे बढ़ते हैं। Consider the following words of the preamble. Preamble मतलब आपका जो प्रस्तावना है या उद्देशिका जो संविधान की है, preamble of Indian constitution and arrange them into chronological order. मतलब जिस क्रम में आपके प्रियम्बल में या प्रस्तावना में या उद्देशिका में दिए गए हैं उस क्रम में हमें बताना है इन चार वर्डों को। डेमोक्रेटिक मतलब लोकतंत्रात्मक, सेकुलर मतलब पंथ निरपेक्ष, सोशलिस्ट समाजवादी, सवर्जिन अर्थात प्रभुत्व संपन्न। तो आप देखें, हम मैं एक लाइन दो लाइनें पढ़ देता हूं, आप समझिएगा। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, तो प्रभुत्व संपन्न सबसे पहले क्या आ रहा है? प्रभुत्व संपन्न मतलब सोवरेनिटी, तो चार रखिए पहले। प्रभुत्व संपन्न समाजवादी मतलब सोशलिस्ट आ रहा है, तीन रख दीजिए। फिर समाजवादी पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष मतलब सेकुलर आ रहा है, तो दो रख दीजिए। पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, लोकतंत्रात्मक डेमोक्रेटिक मतलब वन आ रहा है, तो आपका four three two one, four three two one हो जाएगा, ठीक है। तो फोर थ्री टू वन कहां पे है? देखिए फोर थ्री टू वन आपका सी ऑप्शन में है। तो ध्यान रखिएगा इस चीज को, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। यहां पे find the value of one hundred six into one hundred six minus ninety four into ninety four. तो one hundred six, one hundred six को मल्टीप्लाई करिए, नाइन्टी फोर, नाइन्टी फोर को मल्टीप्लाई करिए और दोनों को माइनस कर दीजिए, फिर जितना आ रहा है इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? ग्यारह हजार दो सौ छत्तीस आ जाएगा। ग्यारह हजार दो सौ छत्तीस इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा? आठ हजार आठ सौ छत्तीस आ जाएगा, ठीक है। माइनस कर दीजिए तो दो हजार चार सौ आ जाएगा, two thousand four, two thousand four hundred आ जाएगा, ठीक है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं।
Which of the following pairs, pairs is not correctly match, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है न्यूक्लियर पावर प्लांट और किस स्टेट में है, इसको हमें सुमेलित करना है। कलपक्कम कहाँ पे? कलपक्कम आपका तमिलनाडु में है, सही है। कैगा, कैगा पावर प्लांट आपका केरला में नहीं है, केरला में कोई पावर प्लांट नहीं है। कैगा जो है आपका कर्नाटक में है, ठीक है। कैगा का से कर्नाटक, का से कैगा। तारापुर कहाँ पे है? तारापुर महाराष्ट्र में है। कल्प और काकरापारा कहाँ पे? काकरापारा गुजरात में है। और राजस्थान में कौन सा? रावत भाटा है, राजस्थान में रावत भाटा है। तो इस चीज को याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। Who established, who established the structure of penicillin by X-ray analysis, मतलब जो पेनिसिलिन होता है उसका स्ट्रक्चर को किसने एक्सरे एनालिसिस के माध्यम से स्थापित किया या बताया, किसने बताया था? तो देखिए इनका नाम क्या है, इनका नाम है हॉजकिन, ये आपका Dorothy, Dorothy Hodgkin, Dorothy Hodgkin ने, इन्होंने जो है 1945 में बताया था। इसका जो स्ट्रक्चर है, पेनिसिलिन का जो स्ट्रक्चर है उसका एक्सरे एनालिसिस किया था। किसने किया था? हॉजकिन डोराथी, सॉरी डोराथी हॉजकिन ने 1945 में। महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि अभी तक क्या पूछा जाता रहा है कि पेंसिल, जो पेनिसिलिन है इसको, इसका निर्माण किसने किया था, इसकी खोज किसने की थी, तो वो किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, ठीक है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी 1928 में। 1928 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेंसिल, पेनिसिलिन की खोज की थी। आगे बढ़ते हैं। In which field was Svante Pääbo, Svante Pääbo awarded Nobel prize in 2022। मतलब ये जो स्वांटे पेबो हैं, पैबो हैं, इनको किस क्षेत्र में 2022 का नोबेल प्राइज दिया गया था? तो इन्हें फिजियोलॉजी एंड आर मेडिसिन, जो फिजियोलॉजी आर मेडिसिन है इसमें दिया गया था, ठीक है, फिजियोलॉजी या चिकित्सा के क्षेत्र में इन्हें दिया गया था। अब चूंकि 2022 का है तो 2023 का भी दिया जा चुका है, तो हमें 2023 का पता होना चाहिए। देखिए चिकित्सा अथवा फिजियोलॉजी के क्षेत्र का वर्ष 2023 का जो नोबेल पुरस्कार है वो हंगरी मूल की अमेरिकी बायोकेमिस्ट प्रोफेसर कैटालिन, कैटालिन कारिको, नाम लिख देते हैं कैटालिन कारिको, कारिको व इसके अतिरिक्त एक व्यक्ति है, दो लोगों को दिया गया, एक ये है, दूसरे कौन है? वह अमेरिकी चिकित्सक व immunologist Drew Weissman, Drew Weissman को संयुक्त रूप से दिया गया, ठीक है। बायोकेमिस्ट प्रोफेसर कैटला, कैटालिन कारिको को व अमेरिकी चिकित्सक व इम्यूनोलॉजिस्ट ड्रू विजमैन को संयुक्त रूप से दिया गया 2023 का। आगे बढ़ते हैं। Which one of the following language is not included in the English eighth schedule, eighth schedule of Indian constitution? जो भारतीय संविधान की जो आठवीं अनुसूची है उसमें कौन सी भाषा शामिल नहीं है इन चारों में से? देखिए जो एट्थ मतलब आठवीं अनुसूची है इसमें आपकी कुल 22 भाषाएं हैं, 22 भाषाएं हैं, ठीक है। तो 22 भाषाओं में आपका डोंगरी, बोडो, आपका सन, संथाली ये है, परंतु राजस्थानी नहीं है। ध्यान रखिए, राजस्थानी और इंग्लिश जो है, अंग्रेजी, ये इसमें शामिल नहीं है, ये महत्वपूर्ण है। डोंगरी, बोडो, संथाली और इसके अतिरिक्त एक भाषा और मैथिली, इन चार भाषाओं को वर्ष 2003 में, वर्ष 2003 में 92 में, बानवे में संविधान संशोधन के माध्यम से जो है एट्थ अनुसूची, आठवीं अनुसूची में या एट्थ शेड्यूल में शामिल किया गया था। आगे बढ़ते हैं। In sprouted, in sprouted mung beans which one of the following vitamin is synthesized. देखिए इसका हिंदी मतलब क्या हुआ कि जो आपकी अंकुरित मूंग होती है, अंकुरित मूंग में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन संश्लेषित होता है? तो विटामिन सी, जिसे एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, यह संश्लेषित होता है। अगला प्रश्न है, which one of the following countries is the largest producer of gold in 2019 to 2020? 2019-20 में सोने का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा देश है? तो इन चारों में सबसे बड़ा देश कौन सा है? चाइना है। नंबर एक पे चाइना है, नंबर दो पे ऑस्ट्रेलिया है, नंबर तीन पे रशिया है। ध्यान रखिएगा ये उत्पादक के तौर पे है। यदि हम भंडारण की बात करें, भंडार किसके पास ज्यादा है, तो नंबर एक पे आपका ऑस्ट्रेलिया आ जाता है, ठीक है, नंबर एक पे ऑस्ट्रेलिया आ जाता है, दूसरे पे आपका रशिया आ जाता है और तीसरे पे भंडारण में दक्षिण अफ्रीका आ जाता है। तो इस चीज को यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा। तो ये तीस प्रश्न जो है आपके यहाँ पर हैं, ये तीस प्रश्न आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो वर्ष 2023 में परीक्षाएं कराई गई हैं, उन्हीं में से कुछ परीक्षाओं के प्रश्न पत्र को जिसमें GS और हिंदी वाला सेक्शन है, उस पेपर को हम लोग कवर कर रहे हैं। जैसे कि इस वीडियो में हम लोग जो है नर्सिंग की जो परीक्षा 2023 में हुई थी, इसमें आपके पूरे 170 प्रश्न थे, इसमें से आपके एक से तीस मतलब 30 प्रश्न आपके GS के थे, 20 क्वेश्चन हिंदी के थे। तो हमारे लिए जो आगामी परीक्षाएं, चाहे आर ओ ए आर ओ की परीक्षा हो, चाहे UPPCS की परीक्षा हो, या जो अन्य परीक्षाएं आयोग के द्वारा कराई जाएंगी, उसके लिए GS और आपका हिंदी वाला सेक्शन महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में हम लोग जो है सामान्य अध्ययन के जो 30 प्रश्न पूछे गए हैं उसको यहाँ पर हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण साबित होंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। इसमें आपका पहला प्रश्न है कि विपणन सीजन 2023-24 के लिए रागी का न्यूनतम, रागी का न्यूनतम समर्थन मूल्य या एमएसपी क्या रही है? तो यह जो है तीन हजार आठ सौ छियालीस रुपए प्रति क्विंटल थी, अड़तीस सौ छियालीस रुपए प्रति क्विंटल। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय किसान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये आपका 23 दिसंबर को मनाया जाता है, 23 दिसंबर को। अगला है ऑपरेशन, भारत में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो वर्गीज कुरियन, ये दूध से संबंधित रहा है, दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन उत्तर प्रदेश में पंचायती राज्य के संदर्भ, राज्य के संदर्भ में सही है? दो कथन दिए गए। यूपी में पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में अस्तित्व में आया था, सही है। यूपी में क्षेत्र पंचायत एवं जिला पंचायत अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में पारित हुआ था, ये दोनों कथन यहाँ पर सही है, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? देखिए कौन सा सही सुमेलित है? देखिए, महाराष्ट्र तथा गुजरात राज्यों के बारे में विशेष प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में, यह कथन आपका सही है। आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना राज्यों के बारे में विशेष प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर डी में है, यह भी सही है, दो के दोनों कथन सही है, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा ए एंड बी। आगे बढ़ते हैं, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिसमें एक अभिकथन है, दूसरा कारण है। कथन कारण का प्रश्न है। अभिकथन दिया गया कि भारत की संप्रभुता राष्ट्रकुल की सदस्यता से असंगत नहीं है, यह कथन सही है। कारण क्योंकि भारत के राष्ट्रकुल के साथ स्वैच्छिक संबंध किसी भी प्रकार से भारत की संप्रभुता को प्रभावित नहीं करते हैं। कथन कारण दोनों सही और व्याख्या भी ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है जस्ता एवं शीशा। जस्ता एवं शीशा के लिए प्रसिद्ध ब्रोकन हिल कहां पर स्थित है? तो ब्रोकन हिल जो है ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, सामरिक रूप से अवस्थित जिब्राल्टर जल जल डमरू मध्य या जिब्राल्टर जल संधि मिलाता है किसको? ये अंध महासागर और भूमध्य सागर को जोड़ने का कार्य करता है, ठीक है, अंध महासागर और भूमध्य सागर को, और आपका यूरोप को अफ्रीका से अलग करने का कार्य करता है। ध्यान रखिएगा, काला सागर तथा भूमध्य सागर को जोड़ने वाला कौन सा जल संधि है? तो यह है बाश, बास्पोरस जल संधि है। और जापान सागर तथा पीला सागर को जोड़ने वाली जो जल संधि है वो तुशिमा, तुशिमा जल संधि है। आगे बढ़ते हैं, अगला है ब्राजील मुख्य रूप से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग इसलिए क्योंकि ब्राजील जो है गन्ना उत्पादन में भी नंबर एक पर है और काफी के उत्पादन में भी नंबर एक पर, जबकि कपास के उत्पादन में जो है चौथे नंबर पे है। तो गन्ना और काफी दोनों में जो है कि उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, तो ए और सी दोनों के लिए है। अगला है, दो सूचियां दी गई हैं, लौह अयस्क क्षेत्र और राज्य। तो देखिए यहाँ पर जो संदूर लौह अयस्क क्षेत्र है ये कहाँ पर है? ये बेल्लोरी, कर्नाटक के बेल्लोरी में है, तो ये कर्नाटक से संबंधित है, तीन से मिलाइए। बादाम पहाड़, बादाम पहाड़ जो है ये आपका उड़ीसा में है, चार से मिलाइए। नोआ मुंडी, नोआ मुंडी झारखंड में, दो से मिला दीजिए। दल्ली राजहारा छत्तीसगढ़ में, दल्ली राजहारा जो है छत्तीसगढ़ में है, तो एक से मिला दीजिए, तो three four three four two one अर्थात बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है ओजोन परत की गैस की परत हमारी रक्षा करती है किससे? सूर्य की पराबैंगनी किरणों से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निजीकरण वह प्रक्रिया जो किसी राष्ट्र को आर्थिक क्रियाओं में सरकारी प्रभुत्व की ओर ले जाती है, यह किसका कथन है? तो ये जीवन, जीवन मुखोपाध्याय का कथन है। हुकर एवं थॉम्पसन ने, हुकर एवं थॉम्पसन ने सन अठारह सौ सड़सठ में भारत को कितने वनस्पति क्षेत्रों में वर्गीकृत किया था? तो कुल आठ वनस्पति क्षेत्रों में वर्गीकृत किया था, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। किस राज्य ने सर्वप्रथम अंत्योदय योजना प्रारंभ की थी? तो राजस्थान सरकार ने, राजस्थान ने उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर या उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में प्रारंभ की गई थी, ठीक है, अंत्योदय योजना, जबकि केंद्र सरकार के स्तर पर वर्ष 2000 में प्रारंभ की गई थी, वर्ष 2000 में, 25 दिसंबर 2000 को। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर मैथ के दो प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर छोड़ देते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस, विश्व पर्यावरण दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस जो है प्रत्येक वर्ष 5 जून को मनाया जाता है। और 2023 की, 2023 की जो थीम रही है वो आपको पता होनी चाहिए, वो क्या थी? Solutions to plastic pollution, solutions to plastic pollution. अगला है, वायुमंडल का क्षेत्र जो जमीन के नजदीक है कहलाता है क्या? जो मतलब सबसे नजदीक है वो है आपका क्षोभ मंडल, ट्रोपोस्फीयर। इसके बाद आपका समताप मंडल आता है, स्ट्रेटोस्फीयर, जिसमें आपकी ओजोन लेयर पाई जाती है। इसके बाद मध्य मंडल, मेसोस्फीयर, मेसोस्फीयर सबसे ऊपर आपका आयनोस्फीयर हो जाएगा, ठीक है। तो क्रम आप याद रखिए, क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, फिर आयन मंडल है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, कैंडला किसकी एसआई इकाई है? तो ये ज्योति तीव्रता की, किसकी? ज्योति तीव्रता की है। रेडियोधर्मी क्षय होता है क्या? अस्थायी अणुओं का विकिरण के उत्सर्जन के द्वारा स्वतः स्फूर्त क्षय, बी ऑप्शन। अगला है, रैमजेट के विषय में निम्न कथनों पर ध्यान दें। दो कथन है। रैमजेट वायु श्वास जो है जेट इंजन का एक प्रकार है, मतलब एयर ब्रीदिंग जेट इंजन होता है, मतलब ये जो वायुमंडल की एयर होती है उससे, उसके मदद से ये आगे बढ़ता है, ठीक है। इसको पहले से ईंधन ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो ये कथन सही। दूसरा, गति बढ़ने पर रैमजेट की क्षमता घट जाती नहीं, ये कथन गलत है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, ए ऑप्शन हो जाएगा। आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती थे। स्वामी दयानंद सरस्वती थे। इन्होंने 10 अप्रैल, 10 अप्रैल 1875 को मुंबई में इसकी स्थापना की थी। The United Indian Patriotic Association की स्थापना किसने की थी? तो देखिए, the United Indian Patriotic Association की स्थापना 1888 में, 1888 में सर सैयद अहमद खान और बनारस के राजा शिव प्रसाद सिंह ने कांग्रेस के विरोध में इसकी स्थापना की थी। The United Indian Patriotic Association की 1888 में, जबकि कांग्रेस की स्थापना कब होती है? 1885 में। तालीकोटा के युद्ध के समय विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन थे? शासक सदाशिव राय, सदाशिव राय थे। देखिए, दक्कन के सल्तनत और विजयनगर साम्राज्य के मध्य में ये तालीकोटा का युद्ध होता है, जिसे राक्षस तागड़ी का युद्ध भी कहते हैं। कब होता है? 23 जनवरी 1565, 23 जनवरी 1565 का होता है, जिसमें सदाशिव राय की पराजय होती है, मतलब विजयनगर साम्राज्य की पराजय होती है। अगला है, निम्न में से कौन सी महाजनपद और राजधानी सही सुमेलित नहीं है? तो यहां पर आप देखें कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो मत्स्य जो महाजनपद, इसकी राजधानी विराटनगर रही है, ठीक है। अंग की राजधानी वैशाली नहीं थी, अंग की राजधानी वैशाली नहीं है, इसको ध्यान रखिएगा। देखिए, अंग जनपद की राजधानी क्या थी? अंग की राजधानी जो थी आपकी चंपा थी, ठीक है। अंग की राजधानी चंपा थी, जबकि वैशाली किसकी राजधानी रही? वैशाली वज्ज की, वज्ज की राजधानी वैशाली, विदेह, मिथिला ये थी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, अंग की राजधानी चंपा थी, वैशाली जो है वो वज्ज की राजधानी थी। तो मत्स्य की राजधानी विराटनगर, अंग की राजधानी चंपा, सूरसेन की मथुरा, दक्षिण पांचाल की राजधानी काम्पिल्य थी, ठीक है। दक्षिण पांचाल की राजधानी काम्पिल्य थी, इसको भी याद रखिएगा। पांचाल की देखिए दो हिस्से थे, दक्षिण पांचाल की राजधानी काम्पिल्य थी, जबकि उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिछत्र थी। तो यहां पर आपका बी वाला सही नहीं है। Chandrayaan three mission, Chandrayaan three mission कब लॉन्च किया गया? तो चंद्रयान थ्री मिशन जो है ये 14 जुलाई 2000 तेईस को, चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को। अगला है अगस्त दो हज़ार तेईस में केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? संजय कुमार अग्रवाल जी को। अगला है दो सूचियां दी गई हैं, तथ्य और किससे संबंधित है। देखिए उत्कर्ष 2.0 ये क्या है? अपनी भुगतान प्रणालियों की निगरानी के लिए आरबीआई का ढांचा है, तो तीन से मिला दीजिए। एवाशीन क्या है? एवाशीन जो है ये आपका एआई निर्मित एंटीबायोटिक है, तो यहाँ पे दो से मिला दीजिए। मोचा, मोचा क्या है? यह बंगाल की खाड़ी में आया हुआ चक्रवात था, वन से मिला दीजिए। मिया, मियावाकी ये एक वृक्षारोपण तकनीक है, चार से मिला दीजिए, तो क्या हो जाएगा? Three two one four, three two one four अर्थात ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है जी ट्वेंटी के एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप की तीसरी एवं अंतिम बैठक 9 से 11 अगस्त 2023 को कहां संपन्न हुई थी? कोलकाता में। कहां पर? कोलकाता में संपन्न हुई थी, ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से यहां पर हम लोगों ने GS के प्रश्नों को देखा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग जो है वर्ष 2023-24 में जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो विभिन्न परीक्षाएं कराई गई हैं, तो उस, उन परीक्षाओं का जो GS वाला पोर्शन है, GS और हिंदी का जो सेक्शन है, उसको हम लोग जो है यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं, जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए, चाहे वो A R O, A R O की परीक्षा हो या UPPCS की जो अन्य परीक्षाएं हों, उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। तो आज के दिन हम लोग जो है एपीएस अर्थात अपर निजी सचिव 2023 की जो प्रारंभिक परीक्षा आपकी जनवरी 2024 में हुई थी, तो उसके प्रश्न पत्र को यहाँ पर हम लोग देखेंगे। तो इस वीडियो में जिसका सामान्य ज्ञान वाला प्रश्न है, सेक्शन है, जिसमें एक से लेकर 50 तक, मतलब 50 प्रश्न जो है आपके GS के पूछे गए हैं, जिसमें आपके करंट अफेयर भी शामिल है, इसको यहाँ पर हम लोग देखेंगे। तो ये आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। चलिए प्रारंभ करते हैं। इसमें आपका जो पहला प्रश्न है कि डॉटर ऑफ द ईस्ट पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक, यह जो पुस्तक है सुश्री बेनजीर भुट्टो की पुस्तक किसकी है? सुश्री बेनजीर भुट्टो की है। आगे देखते हैं, दो सूचियां दी गई, लेखक और किताब, इन्हें हमें सुमेलित करना। देखिए यशपाल की पुस्तक कौन सी है? यशपाल की पुस्तक है मेरी तेरी उसकी बात, मेरी तेरी उसकी बात, तो दो से मिला दीजिए। कमलेश्वर की पुस्तक है, कमलेश्वर की कितने पाकिस्तान, चार से मिलाइए। भीष्म साहनी की पुस्तक है तमश, वन से मिलाइए। सुरेंद्र वर्मा की पुस्तक है मुझे चांद चाहिए, तीन से मिला दीजिए। तो ये हो जाएगा आपका two four one three, two four one three आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है यहाँ पे किताब और लेखक को यहाँ पे बताना है निम्नलिखित किसका सही मिलान किया गया है, किसका मिलान सही है इन चारों में। देखिए Indira Gandhi tryst with power, Indira Gandhi tryst with power, यह किताब नयनतारा सहगल की है, ये आपका सही मिलान है। जबकि the India way strategies for an uncertain world, ये धर्मेंद्र प्रधान की पुस्तक नहीं बल्कि एस जयशंकर जो वर्तमान में विदेश मंत्री हैं, एस जयशंकर, उनकी पुस्तक है। वहीं half line how PV Narasimha Rao transform India, यह संजय बारू की नहीं बल्कि विनय सेतुपति की है, विनय सेतुपति की पुस्तक है। और वहीं Jugalbandi the BJP before Modi, ये रवीश कुमार की नहीं बल्कि विनय सेतुपति की पुस्तक है। तो how sorry half line how PV Narasimha Rao transform India और जुगलबंदी द बीजेपी बिफोर मोदी, ये दोनों पुस्तक ही विनय सेतपत की है। आगे बढ़ते हैं, मृच्छकटिकम पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह शूद्रक के द्वारा लिखी गई है। अगला है straight from the heart, straight from the heart and auto autobiography के लेखक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? दो कथन दिए गए, सचिन तेंदुलकर, कपिल देव। देखिए यह जो पुस्तक है यह कपिल देव की ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है, किसकी है? कपिल देव की। तो यहाँ पर केवल दूसरा वाला सही है, इसलिए बी ऑप्शन हो जाएगा। जबकि सचिन तेंदुलकर की जो ऑटोबायोग्राफी है उसका नाम क्या है? Playing it my way, playing it my way है। अगला है आपका यूआईडीएआई आधार जारी करने के लिए स्थापित एक वैधानिक प्राधिकरण है। यूआईडीएआई का पूर्ण रूप क्या है? इसका पूर्ण रूप है भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, इंग्लिश में कहें तो unique identification authority of India, B option हो जाएगा। अगला है आपका FEMA, FEMA F E M A, FEMA का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप है foreign exchange management act 1999, C option foreign exchange management act 1999। अगला है नैसकॉम एक भारतीय गैर लाभकारी गैर सरकारी व्यापार संघ है जो मुख्य रूप से भारत के प्रौद्योगिकी उद्योग पर केंद्रित है। नैसकॉम का पूर्ण रूप क्या है? तो डी ऑप्शन आप देखें, national association of software and service companies, national association of software and service companies, D option हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एम ओ एम मॉम, जिसे मंगलयान के रूप में भी जाना जाता है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अर्थात इसरो द्वारा लॉन्च किया गया एक अंतरिक्ष मिशन है। इसका उद्देश्य मंगल की सतह की विशेषताओं, आकृति विज्ञान, खनिज विज्ञान और मंगल ग्रह के वातावरण का पता लगाना है। इस एम ओ एम का पूर्ण रूप क्या है? Mars orbiter mission, Mars orbiter mission, A option हो जाएगा। अगला है I F S C, आपने I F S C code का नाम कई बार सुना होगा बैंकिंग से संबंधित में, तो I F, I F S C का पूर्ण रूप क्या है? तो I F S C का जो पूर्ण रूप है वो है आपका Indian financial system code, Indian financial system code, B option हो जाएगा। अगला है मनुस्मृति के टीकाकार कौन है, कौन थे? तो कुलुकु, कुल्लुक भट्ट हैं। कौन है? कुलुक भट्ट हैं। खानवा का युद्ध कब हुआ? देखिए खानवा का युद्ध जो है ये 16 मार्च 1527 को, 16 मार्च 1527 को राणा सांगा और बाबर के मध्य में होता है, जिसमें बाबर की जीत होती है, राणा सांगा की पराजय होती है। अगला है 1921 में मोपला विद्रोह का प्रमुख कारण क्या था? मोपलाओं पर जमींदारों का अत्याचार। दूसरा अंग्रेजी सरकार की खिलाफत विरोधी नीति। नहीं, इसमें जो पहला सही पहला है मोपलाओं पर जमींदारों का अत्याचार, ये आपका मेन रीजन था। तो ए ऑप्शन, ये जो आपका मालाबार तट है, यहाँ केरल वाला हिस्सा, यहाँ पर ये 1921 में मोपला विद्रोह हुआ था, यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को अभिकथन और दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन है कि पाकिस्तान के नाम के विचार का सुझाव रहमत अली ने दिया था, ये सही है कारण, क्योंकि रहमत अली ने 1933 में किताब का नाम इंग्लिश पढ़िए, नाउ आर नेवर इन 1933, मतलब 1933 में अभी या कभी नहीं नामक पुस्तक प्रकाशित की थी। इसका जो नाम है now and never, now or never, ठीक है।
तो कथन कारण सही है। क्यों सही है? क्योंकि देखिए जो यह पुस्तक है अभी या कभी नहीं या नाउ आर नेवर, इसी पुस्तक में जो है पाकिस्तान के नाम का विचार जो है, विचार का सुझाव रहमत अली ने दिया था, ठीक है। तो इसलिए जो पाकिस्तान के नाम का विचार का सुझाव रहमत अली ने दिया था, क्योंकि रहमत अली ने 1933 में अभी या कभी नहीं नाउ आर नेवर नामक पुस्तक प्रकाशित की थी, जिसमें इन्होंने इसके बारे में बात की थी। तो कथन कारण दोनों सही है और व्याख्या भी हो रही है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, दो सूचियां दी गई हैं, एक तरफ आपका सूची एक में ये आपके कह सकते हैं रेगिस्तान डेजर्ट के नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ ये कहां पर स्थित हैं। तो देखिए गेड्रोशिया, गेड्रोशिया जो है ये आपका बलूचिस्तान में, गेड्रोशिया बलूचिस्तान में, दो से मिलाइए। अराकेशिया, अराकोशिया है, अराकोशिया ये कंदहार में है, चार से मिला दीजिए। एरिया, एरिया जो है हेरात, वन से मिला दीजिए। पोरोप, पोरोप मिशादे, पोरोप मिशादे जो है ये आपका, ये कहां पर है? काबुल घाटी में, काबुल घाटी। तो देखिए गेड्रोशिया बलूचिस्तान में, अराकोशिया कंदहार, एरिया हेरात में, पारोप मिशादे काबुल घाटी। तो two four one three, two four one three आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है देखिए सुबह एवं शाम के वक्त जब सूरज क्षितिज के पास होता है तो यह लालिमा युक्त प्रतीत होता है। इस अवलोकन के लिए जिम्मेदार परिघटना क्या है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट, प्रकाश का छितराव या फैलाव है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है पृथ्वी की पपड़ी में कार्बन का अनुमानित प्रतिशत कितना है? तो यह जो अनुमानित प्रतिशत है वो कितना है? Zero point zero two five percent, zero point zero point zero two five percent. बच्चों में सूखा रोग किसकी कमी के कारण होता है? जो सूखा रोग होता है विटामिन डी, जो सूखा रोग होता है बच्चों में उसे रिकेटस कहते हैं। तो रिकेटस की कमी मतलब रिकेटस कहलाता है, तो विटामिन डी की कमी से होता है। विटामिन डी का जो रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल है। क्या होता है? कैल्सीफेरॉल। देखिए बच्चों में रिकेटस होता है और जो वयस्क होते हैं उसमें ऑस्टियोमेलेशिया होता है। वहीं विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है वो है एस्कॉर्बिक एसिड है और विटामिन ए का आपका रेटिनॉल है। विटामिन बी में चूंकि कई सारे कैटेगरी होती है, vitamin one, vitamin A, vitamin B, sorry vitamin B one, vitamin B two, तो उसके नाम अलग अलग होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल बिच्छू बूटी नेटल की पत्तियों द्वारा स्रावित होता है जो दर्द युक्त डंक का कारण होता है? मेथनोइक अम्ल होता है। क्या होता है? मेथनोइक एसिड या मेथनोइक अम्ल होता है। अगला है, दो सूचियां दी गई, आविष्कार और आविष्कारक। तो यहां पर देखिए इन्हें सुमेलित करना। कॉस्मिक किरणों, कॉस्मिक किरणों के आविष्कारक कौन रहे हैं? विक्टर हैस रहे हैं। अब कॉस्मिक किरणों के आविष्कारक विक्टर हैस रहे हैं, तो दो से मिलाइए। एक्स किरणों के डब्ल्यू सी रोएंटजेन रहे हैं, तो इस तीन से मिला दीजिए। रेडियो सक्रियता के हेनरी बेकरेल रहे हैं, हेनरी वे बेकरेल रहे हैं, तो चार से मिलाइए। कृत्रिम रेडियो सक्रियता के आई क्यूरी एवं एफ जॉलियट, तो वन से मिला दीजिए, तो क्या हो जाएगा? Two three four one, two three four one, B option हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है, दो सूचियां दी गई हैं, स्थान और उद्योग। तो खेतड़ी जो है ये आपका तांबा उद्योग संबंधित है, किससे है? तांबा से, चार से मिलाइए। रेणुकूट जो है एल्युमिनियम से, तो तीन से मिला दीजिए। सेलम जो है सूती वस्त्र से वन से, सूरत हीरा कटिंग से दो से मिला दीजिए, तो four three four three one two अर्थात ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है मिट्टी का निक्षालन, मिट्टी का निक्षालन या लीचिंग ऑफ सॉइल किससे संबंधित है? तो ये लेटेराइट मिट्टी से, किससे? लेटेराइट मिट्टी से संबंधित है। भारत की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है, दो बार से दो बार गुजरती है? तो यह है माही नदी। माही नदी के बारे में याद रखिएगा, निकलती कहाँ से? तो मध्य प्रदेश के धार जिला के समीप मिंडा ग्राम की, मिंडा ग्राम के विंध्याचल पर्वत श्रेणी, यहाँ पे जो विंध्याचल पर्वत श्रेणी है के अममाऊ, अममाऊ स्थान से निकलती है और यह जो है आपका मध्य प्रदेश, राजस्थान होते हुए, गुजरात से होते हुए अरब सागरी खंभात की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा उत्तर प्रदेश का उच्चतम बिंदु है? ध्यान रखिएगा महत्वपूर्ण है, अमसोट, अमसोट चोटी जो है उत्तर प्रदेश का उच्चतम बिंदु है और यह अमसोट चोटी जो है शिवालिक पहाड़ियों का हिस्सा है, शिवालिक पहाड़ी। और ये कहां पर आपको दिखाई पड़ेगा? जो सहारनपुर वाला जिला है, सहारनपुर जिले में आपका कह सकते हैं उत्तराखंड और जो उत्तर प्रदेश का जो बॉर्डर है सहारनपुर के पास, यहां पर ये अमसोट चोटी है, ठीक है, ये शिवालिक पहाड़ियों का हिस्सा है, ये चीज ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं। पहला, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत भारत सरकार द्वारा वर्ष 1973 में की गई थी, यह कथन आपका सही है। दूसरा, भारत में कुल बाघ या टाइगर अभ्यारण्य जनवरी 2023 तक जो है 53 थे, 53, ये कथन भी सही है। देखिए कैसे सही है, वर्तमान में आप देखें तो जो टाइगर रिजर्व कितने हो गए, 55 हो गए, 55 हो गए। जो 53 नंबर का था, 53, ये आपका रानीपुर टाइगर रिजर्व था जो कि आपका उत्तर प्रदेश का जो चित्रकूट जिला है यहां पर स्थित है और इसको अधिसूचित किया गया था 19 अक्टूबर 2022 को। जो रानीपुर टाइगर रिजर्व है 53 नंबर का 19 अक्टूबर 2022 को। फिर इसके बाद जो चौवनवे नंबर का है, 54 नंबर का जो है आपका, ये था आपका मध्य प्रदेश का वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, जिसे 20 सितंबर 2023 को अधिसूचित किया गया। तो 20 सितंबर 2023 और उससे पहले वाला 19 अक्टूबर 2022, तो मतलब आपका जनवरी 2023 तक जो है आपके 53 ही थे, जनवरी 2023 तक जो है आपके 53 थे, जबकि अब वर्तमान में जो है आपका 55 हो गए हैं। तो 54 नंबर का है वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश का, ये 20 सितंबर 2023 को अधिसूचित किया गया। वहीं 55 नंबर का जो है, 50, 55 नंबर का जो है ये Dholpur Karauli tiger reserve, Dholapur, Dholpur Karauli tiger reserve है राजस्थान का, ठीक है। इसे 28 सितंबर, इसे 28 सितंबर 2023 को जो है अधिसूचित किया गया। तो यहाँ पे याद ध्यान रखिएगा वर्तमान कितने हैं, 55 हैं। तो यहाँ पर ए और बी दोनों ही सही है, इसलिए आपका बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर दीजिए। कथन कारण का प्रश्न है, कथन है कि भारतीय संविधान संघीय व्यवस्था प्रदान करता है, सही है।
कारण इसने बहुत मजबूत केंद्र का निर्माण किया है, ये भी सही है, परंतु ये कारण नहीं है संघीय व्यवस्था के लिए, ये कारण नहीं कि केंद्र का निर्माण मतलब बहुत मजबूत केंद्र का निर्माण किया गया है। तो कथन कारण दोनों ही सही है, परंतु व्याख्या नहीं हो रही है, ठीक है, तो बी ऑप्शन। अगला है बजट अधिनियम। बजट अधिनियम के निम्नलिखित चरणों का सही क्रम में रखिए, कैसे बजट को लाया जाता है। देखिए सबसे पहले क्या होगा, विधायिका का प्रस्तुतिकरण होगा, विधायिका का प्रस्तुतिकरण पांच, फिर इसके बाद क्या होगा, इस पे आम बहस होगी वन, फिर आम बहस के बाद क्या होगी, अनुदान मांगों पर मतदान होगा चार आ जाएगा, फिर इसके बाद आपका विनियोग विधेयक आएगा, विनियोग विधेयक, फिर आपका वित्त विधेयक, विनियोग विधेयक मतलब अप्रोप्रिएशन बिल आएगा, फिर आपका फाइनेंस बिल या वित्त विधेयक, तो तीन हो जाएगा, तो आपका five one four two three B option. अगला है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राज्य की वाद योग्यता, वाद योग्यता संबंधित वाद एवं कार्रवाइयां, तो ये आपका अनुच्छेद 300, आर्टिकल 300। अन्य को देखें, जैसे आर्टिकल 100, अनुच्छेद 100 क्या कहता है, ये सदनों में मतदान रिक्तियों के होते हुए भी सदनों की कार्य करने की शक्ति एवं गणपूर्ति संबंधित है। वहीं अनुच्छेद 200 जो है, अनुच्छेद 200 ये विधेयकों पर, जो विधेयक हैं उन पर अनुमति के, ये राज्य जो विधान मंडल, ये आपका जो विधानमंडल है उसके संबंध में है कि विधेयकों पर अनुमति देने के संबंध में है अनुच्छेद 200। वहीं अनुच्छेद 330 क्या है, यह लोकसभा में एस सी एस टी मतलब अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए स्थानों के आरक्षण के संबंध में बात करता है अनुच्छेद 330। आगे बढ़ते हैं, किस वीटो के तहत भारत के राष्ट्रपति किसी विधेयक को अनिश्चित काल तक रोक सकते हैं, तो ये पॉकेट वीटो के माध्यम से। अगला है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 240 के अंतर्गत कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए विनिमय बनाने की विनियम बनाने की राष्ट्रपति की शक्ति के संदर्भ में निम्न से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। देखिए 240 वन ए में अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, 240 वन बी में लक्षद्वीप है, 240 वन सी में पुडुचेरी नहीं है, 240 वन सी में जो है आपका दादरा नगर हवेली है, ना कि पुडुचेरी, तो ये सुमेलित नहीं। पुडुचेरी जो है आपका 240 वन ई में है, ध्यान रखिएगा। 240 वन डी में क्या है, दमन और दीव है, तो यहां पर सी वाला ऑप्शन सही नहीं। अगला है, निम्नलिखित खेलों में से किस एक से ग्रैंड स्लैम संबंधित है, जो आपके चार ग्रैंड स्लैम होते हैं प्रमुख रूप से, वो आपके लॉन टेनिस से संबंधित है, ठीक है। बैड आपका आगे चलते हैं, थॉमस कप निम्नलिखित में से किस एक खेल संबंधित, थॉमस कप जो है आपका हॉकी संबंधित, किससे, हॉकी से। वर्ष 2007 में किस देश ने प्रथम टी ट्वेंटी विश्व कप जीता था? देखिए जो पहला आपका टी ट्वेंटी विश्व कप प्रारंभ होता था वर्ष 2007 से, ये पहला संस्करण इसका किसने जीता था, भारत ने। जबकि जो लेटेस्ट आपका 2022 में हुआ था, 2022 में टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप हुआ था, उसका विजेता कौन था, इंग्लैंड था, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग खिलाड़ी हैं? तो देखिए अंजुम मौदगिल, अंजुम मौदगिल जो है ये आपकी शूटिंग या निशानेबाज है, पंजाब की हैं। मंजू रानी जो है, मंजू रानी बॉक्सिंग से संबंधित है, मुक्केबाजी से। एल सरिता देवी, एल सरिता देवी मुक्केबाजी से मणिपुर की हैं ये। जमुना बोर, जमुना जमुना बोरो, ये भी पूर्व मुक्केबाज हैं, असम से संबंधित हैं। आगे बात करते हैं एशियन गेम्स में 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन रही है? कमलजीत संधू। कमलजीत संधू रही हैं। भारत में नवीन संसद भवन का उद्घाटन किसने किया? तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया। कब किया था? तारीख याद रखिएगा 28 मई 2023 को, ठीक है। अगला है कोणार्क के सूर्य मंदिर। कोणार्क सूर्य मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे ब्लैक पैगोडा भी कहते हैं, सही है, ठीक है। कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा के पुरी के पास स्थित है, ठीक है। इसका निर्माण गंग वंश के राजा नरसिंह देव प्रथम ने करवाया था, ये कथन आपका सही है। कब कराया था? तेरहवीं शताब्दी में। तेरहवीं शताब्दी में इनका जो कार्यकाल रहता है बारह सौ अड़तीस से लेकर के बारह सौ चौसठ के बीच में कराया गया था, ठीक है। तो पहला सही है, दूसरा सही, तीसरा, यह यूनेस्को का एक विश्व धरोहर स्थल है, इसे उन्नीस सौ चौरासी में शामिल किया गया था यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल के रूप में। तो तीन के तीनों कथन सही है, तो one two three D option हो जाएगा। अगला है सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 मुख्यतः किस उद्देश्य में सहायता करता है? तो ये पारदर्शिता, प्रशासन में पारदर्शिता लाने में ट्रांसपेरेंट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए ये सहायता करता है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। भारत में अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? तो आगरा के सिकंदराबाद में, आगरा के सिकंदराबाद में, सिकंदरा में स्थित है, ठीक है। और ये जो मकबरा है चार बार प्रकार के विस्तृत उद्यान के केंद्र में स्थित है। अकबर का जो टाइम पीरियड रहता है पंद्रह सौ छप्पन, पंद्रह सौ छप्पन में पैदा होता है और आपका 1605 में इसकी मृत्यु होती है। आगे बढ़ते हैं, गोलकुंडा किला भारत में कहाँ स्थित है? गोलकुंडा किला जो है आपका तेलंगाना के हैदराबाद के पास स्थित है। यह तेरहवीं शताब्दी में काकतीय राजवंश के द्वारा बनवाया गया था, निर्मित तेरहवीं शताब्दी में काकतीय राजवंश के द्वारा निर्मित कराया गया था। तेरहवीं शताब्दी में ही आपका कोणार्क का सूर्य मंदिर भी बनता है, ध्यान रखिएगा। अगला है, निम्न में से किस एक संशोधन के द्वारा लोकसभा की सीटें 525 से 545 बढ़ाई गई? देखिए ये इकतीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी थ्री के माध्यम से। देखिए पहले क्या था आपका 525 सीटें थी लोकसभा में, इन 525 में से 525 में से 500 सीटें जो थी वो आपका कह सकते हैं राज्यों का प्रतिनिधित्व करते थे 500, और जो आपकी 25 सीटें थी वो यूटी संसदीय प्रदेशों, प्रदेशों का प्रतिनिधित्व करते थे, तो कुल 525 थे। तो इस इकतीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से क्या किया गया, इसमें जो 500 सीटें थी लोकसभा में राज्यों के प्रतिनिधित्व की अधिकतम संख्या जो है 500 से बढ़ा करके उसे क्या किया गया, 525 किया गया। और जो यूटी अर्थात संसदीय प्रदेशों की जो अधिकतम संख्या थी 25, उसे घटा करके क्या कर दिया गया, 20 कर दिया गया। तो 525 प्लस 20 कितना हो गया, 545 हो गया। तो यहाँ पे इकतीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से नाइनटीन नाइनटी, नाइनटीन सेवेंटी थ्री के माध्यम से। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो है 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत एक सौ इकसठवें स्थान पर। देखिए इसमें कुल 180 देशों को शामिल किया गया, भारत एक सौ इकसठवें स्थान पर, जबकि 2022 में जो है भारत 150वें स्थान पर था। मतलब 11 अंकों की गिरावट हुई है। 180 में हम लोग एक सौ इकसठवें पे हैं, मतलब ये हमारी स्थिति काफी दयनीय है, ठीक है। तो एक सौ आपका 2022 में 150 था, 161 हो गया, मतलब 11 अंकों की गिरावट हुई है। जबकि नंबर एक पर कौन है? सबसे अच्छी यहाँ पे प्रेस की स्वतंत्रता है, कहां पर है? नॉर्वे में। नंबर एक पर आपका नॉर्वे है, ठीक है। नंबर दो पे आयरलैंड है, नंबर तीन पे डेनमार्क है। आगे बढ़ते हैं, अगला है बिपरजॉय। बिपरजॉय चक्रवात का संबंध किस सागर से है? तो यह जो है आपका अरब सागर में आया था। कब आया था? इक्कीस सॉरी जून 2023 में, 11 जून 2023 को यह टकराता है अरब सागर में। आपका जो गुजरात वाला तट है, गुजरात महाराष्ट्र, यहां पर यह आया था अरब सागर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, विश्व युवा कौशल दिवस, वर्ल्ड यूथ स्किल डे, ये कब मनाया जाता है? ये 15 जुलाई को मनाया जाता है, 15 जुलाई को। और 15 जुलाई 2023, 2023 में इसकी थीम क्या थी? थीम याद रखिएगा, परिवर्तनकारी भविष्य के लिए, परिवर्तनकारी भविष्य के लिए शिक्षकों, प्रशिक्षकों और युवाओं को कौशल कुशल बनाना। फिर से सुन लीजिए, परिवर्तनकारी भविष्य के लिए शिक्षकों, प्रशिक्षकों और युवाओं को कुशल बनाना। अगला है चंद्रयान थ्री, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग के लिए भारत का मिशन किस तिथि को प्रक्षेपित किया गया था, मतलब भेजा गया था? तो ये आपका 14 जुलाई 2023 को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसे प्रक्षेपित किया गया था। और यह तेईस अगस्त, तेईस अगस्त 2023 को के को जो है यह आपका दक्षिणी ध्रुव पर, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर इसने सॉफ्ट लैंडिंग की। कब की? 23 अगस्त को। इसी 23 अगस्त को जो है महत्ता प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री के द्वारा 23 अगस्त को अंत-, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय, सॉरी, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की गई है कि हर वर्ष 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, 14 जुलाई 2023 को प्रक्षेपित किया गया था, 23 अगस्त 2023 को सॉफ्ट लैंडिंग हुई थी। आगे बढ़ते हैं, हिंदी दिवस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन है, हिंदी दिवस या राष्ट्रीय हिंदी दिवस भारत में हर साल 4 सितंबर को मनाया जाता है, नहीं 4 सितंबर को नहीं, 14 सितंबर को मनाया जाता है। तो पहला कथन गलत हो गया। दूसरा, अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, अनुच्छेद 351 हिंदी भाषा के विकास हेतु निर्देश से संबंधित है, यह कथन आपका सही है। देखिए 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस या हिंदी दिवस मनाया जाता है। और 2023 की जो थीम थी, थीम याद रखिएगा, हिंदी पारंपरिक ज्ञान और कृत्रिम बुद्धिमत्ता को जोड़ना, हिंदी पारंपरिक ज्ञान और कृत्रिम बुद्धिमत्ता को जोड़ना। और यहाँ एक चीज और ध्यान रखिएगा, ये तो आपका राष्ट्रीय हिंदी दिवस था, विश्व हिंदी दिवस भी मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस जो है वो 10 जनवरी को मनाया जाता है, 10 जनवरी को मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा। और 2023 में इसकी थीम क्या थी विश्व हिंदी दिवस की? हिंदी को जनमत की भाषा बनाना बगैर उनकी मातृभाषा की महत्व को भूले। हिंदी को जनमत की भाषा बनाना बगैर उनकी मातृभाषा की के महत्व को भूले। आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पे देखिए, अब आपके मैथ के ये चार क्वेश्चन है, इन मैथ के प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर नहीं देखेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग जो है आगामी परीक्षाओं के ध्यान में रखते हुए वर्ष 2023-24 में जो भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा परीक्षाएं कराई गई हैं, उनके यहाँ पर GS वाले GS और हिंदी के प्रश्न पत्र को यहाँ पर हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो इसी कड़ी में हम लोग जो है पीसीएस 2023 की जो प्रारंभिक परीक्षा का जो GS का पोर्शन है, उस GS के 150 प्रश्नों को इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो मेरे पास जो है सीरीज ए है। अब यहाँ पर हम लोग इस के GS वाले पोर्शन को यहाँ पर कवर करेंगे, जो आपके आगामी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण साबित होगा। कई बार क्या होते हैं, प्रश्न रिपीट किए जाते हैं। तो इसमें देखिए आपका जो पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान और संविधान का भाग सही सुमेलित नहीं। देखिए इसमें संघ राज्य क्षेत्र आपका भाग आठ में दिया गया है, भाग आठ में। अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र ये भाग दस में है, अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र जो है भाग दस में है। वहीं अधिकरण जो है भाग ग्यारह में नहीं है। अधिकरण जो है आपका किसमें है, चौदह का में है। किसमें है ये, चौदह का में दिया गया है, ठीक है। वहीं तो यहां पे सी वाला ऑप्शन सही नहीं है। आपका भाग ग्यारह में क्या है, भाग ग्यारह में संघ एवं राज्यों के बीच संबंध है। राजभाषा किसमें, भाग भाग आपका सत्रह में राजभाषा दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, दो सूचियां दी गई हैं, यहां पर हमें सुमेलित करना है अनुच्छेद और उस अनुच्छेद में किस चीज के बारे में बात किया गया है, प्रावधान है। देखिए अनुच्छेद 324 में, अनुच्छेद 324 में क्या है, निर्वाचन आयोग चार से मिलाइए। अनुच्छेद 315 में संघ लोक सेवा आयोग तीन से मिला दीजिए। 280 में वित्त आयोग दो से मिलाइए और अनुच्छेद 338 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग है तो इसे वन से मिला दीजिए। तो फोर आपका हो जाएगा four three two one, four three two one अर्थात आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा इन्हें सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए, सबसे पहले से लेकर आखिरी गतिविधि तक। तो देखिए चार गतिविधियां दी गई हैं, तो इन चारों में सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले आपका संविधान सभा की प्रथम बैठक होती है, फिर इसके बाद आपका प्रारूप समिति की नियुक्ति होती है, तो चार के बाद आपका वन हो जाएगा। इसके बाद आपका भारतीय संविधान को अंगीकृत और अधिनियमित किया जाता है, तो दो हो जाएगा। और सबसे लास्ट में क्या होगा, सबसे लास्ट में भारतीय संविधान के प्रवृत्त होने की तिथि आती है, तो तीन हो जाएगा। फोर वन टू थ्री अर्थात डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि नीचे दो कथन दिए गए, कथन कारण का प्रश्न है। अभी कथन दिया गया है कि किसी राज्य की सीमा बदलने की सिफारिश राष्ट्रपति संसद को देता है, सही है, राष्ट्रपति संसद को देता है और इसके लिए राष्ट्रपति संबंधित राज्य के विधानमंडल द्वारा उस प्रस्ताव पर विचार एक खास अवधि के भीतर प्राप्त करते हैं। यह कथन सही है। कारण राष्ट्रपति को उस राज्य विधानमंडल का प्रस्ताव मानना अनिवार्य नहीं, यह भी सही है, परंतु दोनों कथन कारण सही है, परंतु ये व्याख्या नहीं कर रहा है, मतलब कारण जो है वो कथन की अभिकथन को पुष्ट नहीं कर रहा है या व्याख्या नहीं कर रहा है, तो इसलिए आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन जिसे सर्वोच्च न्यायालय द्वारा शून्य घोषित किया गया है, किस संदर्भ में निम्न से कौन सा या से कथन सही है। दो कथन है। पहला, उपराष्ट्रपति के इस रूप में, सॉरी, उपराष्ट्रपति के रूप में इस प्रकार की घोषणा से पूर्व उसके द्वारा किए गए कार्यविधि मान्य होते हैं, कार्यविधि मान्य होते हैं, यह सही है। उपराष्ट्रपति के रूप में इस प्रकार की घोषणा होने के दिन उसके द्वारा किए गए कार्यविधि मान्य नहीं होते, ये कथन गलत है। जब तक वो उपराष्ट्रपति के रूप में कार्य करता था तो उसकी उसकी कार्यविधि मान्य होगी, ठीक है। तो यहाँ पे पहला सही, दूसरा गलत, ए ऑप्शन हो जाएगा। लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन थी? तो मीरा कुमार थी। अगला है, निम्न युग्मों में से कौन सा युग्म संविधान की अनुसूची और विषय सही सुमेलित नहीं है? देखिए, तीसरी अनुसूची में शपथ या प्रति, शपथ या प्रतिज्ञान के प्रारूप हैं, आठवीं में भाषाएं हैं, नौवीं अनुसूची में राज्यसभा में स्थानों का आवंटन है, राज्यसभा में स्थानों का आवंटन जो है चौथी अनुसूची में, तो सी वाला सही नहीं है। दसवीं अनुसूची में दल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता है। अगला है, भारतीय संविधान ने प्रारंभ में किस अवधि के लिए सभी सरकारी उद्देश्यों हेतु अंग्रेजी भाषा के उपयोग के लिए अनुमति प्रदान की थी? तो पंद्रह वर्ष के लिए। अगला प्रश्न कथन, अभिकथन और कारण का। अभिकथन है कि राष्ट्रपति संसद का भाग है, सही है। कारण, कारण संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की सहमति के बिना कानून नहीं बन सकता है। तो यहाँ पे कथन और कारण दोनों सही और व्याख्या भी हो रहा है, तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है, संघ वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है? तो यहाँ पर देखें, दो कथन दिए गए हैं आपके। तो देखिए, वित्त आयोग में एक अध्यक्ष, एक अध्यक्ष तथा छह सदस्य होते हैं, नहीं, एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं। तो पहला गलत। दूसरा, यह अपना प्रतिवेदन नीति आयोग को प्रस्तुत करता नहीं, यह अपना प्रतिवेदन राष्ट्रपति को प्रस्तुत करता है। तो दो के दोनों कथन यहाँ पे गलत हैं, डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, नीचे उच्चतम न्यायालय को मौलिक अधिकारों के हनन रोकने के लिए रिट जारी करने की शक्ति के संबंध में दो कथन दिए गए हैं, ठीक है। तो देखिए, पहला, उच्चतम न्यायालय को यह शक्ति प्रदत्त है कि वह बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध अधिकार, परीक्षा और उत्प्रेषण रिट जो भी मूल अधिकार को लागू करने के लिए समुचित हो उस रिट का प्रयोग कर सकती है, सही है। संसद को अधिकार है कि वह कानून बनाकर किसी अन्य न्यायालय को अपनी आधिकारिक स्थानीय सीमाओं के भीतर उच्चतम न्यायालय को दी गई इन शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। तो दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? दो कथन दिए गए हैं। महान्यायवादी के पद पर ऐसे व्यक्ति की नियुक्ति होगी जो कि उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए अर्ह हो, यह कथन आपका सही है। दूसरा, महान्यायवादी को उनके पद से उसी प्रक्रिया से हटाया जा सकता है जैसे कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को नहीं, यह कथन गलत है। ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्यकर्ता राष्ट्रपति जब चाहे नहीं हटा सकता है, तो इसलिए पहला कथन सही है, दूसरा गलत है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, भारत के एक राज्य के राज्य में विधान परिषद के गठन के संदर्भ में निम्न में से कौन सा या से कथन सही है? दो कथन दिए गए हैं। पहला है, एक विधान परिषद में उस राज्य की विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के एक तिहाई से अधिक सदस्य नहीं हो सकते हैं, यह कथन सही है। दूसरा, एक राज्य की विधान परिषद में कम से कम 40 सदस्य अवश्य होने चाहिए, दो के दोनों कथन सही हैं। जो आपका आर्टिकल 169 है, इसमें राज्यों में विधान परिषदों का उत्साधन एवं सृजन के बारे में बात की गई है। अगला है, संसद में उत्तर प्रदेश के प्रतिनिधित्व के संदर्भ में निम्नलिखित में से निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन सा सही है या है? दो कथन है। राज्यसभा के लिए उत्तर प्रदेश के इकतीस सीटें आवंटित हैं, सही है। लोकसभा के 80 सदस्य उत्तर प्रदेश से निर्वाचित होते हैं, ये दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, संसद के सचिवालय में पदों के संदर्भ में निम्न से कौन सा या से कथन सही है? यहाँ पर देखिए, पहला, संसद के प्रत्येक सदन के सचिवालय के लिए सम्मिलित पदों को सृजित किया जा सकता है, सही है। संसद को अपने किसी भी सदन के सचिवालय स्टाफ की सेवा शर्तों को विनियमित करने का अधिकार होता है, यह भी सही है, दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन। निम्नलिखित कथनों में से ग्राम सभा के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है?
तो देखिए इसके कार्य और शक्तियां ग्राम स्तर पर उसी प्रकार हैं जैसे राज्य व्यवस्थापिका के स्तर, राज्य व्यवस्थापिका के राज्य स्तर पर होते हैं, ये कथन सही है। दूसरा, इसकी शक्तियों का निर्धारण केंद्रीय सरकार के द्वारा होता नहीं, राज्य सरकार के द्वारा होता है, तो बी वाला गलत है। यहाँ पे सी ऑप्शन देखें, यह एक ग्राम स्तर की सभा है जिसमें पंचायत के क्षेत्र के सभी पंजीकृत मतदाता सम्मिलित होते हैं, ये सही है। यहाँ पे सी बी वाला ऑप्शन सही नहीं है। पंचायतों के समस्त चुनाव का संचालन कौन करता है? राज्य निर्वाचन आयोग करता है। अगला है पंचायती राज पर अशोक मेहता समिति प्रतिवेदन 1977 की जो है कि प्रमुख सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? दो कथन है। पंचायती राज के तीन स्तरीय व्यवस्था के स्थान पर द्विस्तरीय व्यवस्था होनी चाहिए, ये कथन सही है। राज्य स्तर के नीचे पर्यवेक्षण हेतु खंड को विकेंद्रीकरण का प्रथम बिंदु माना जाए, खंड को नहीं मंडल पंचायत को माना जाना चाहिए। तो यहाँ पे पहला सही है, दूसरा गलत है, ये ऑप्शन हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश का त्यागपत्र संबोधित होता है किसे? तो ये राष्ट्रपति को होता है, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 का हिस्सा नहीं है? ठीक है, स्वयं अपने विरुद्ध साक्षी होना है, दोहरे दंड की धारा होने से निषेध ये भी है, यातना के विरुद्ध निषेध नहीं है, यातना के विरुद्ध निषेध नहीं है, ठीक है, कायोत्तर विधि है, यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान नीति निर्देशक तत्वों तथा मौलिक कर्तव्य दोनों का एक भाग है? तो इन चारों में आप देखें तो जो पर्यावरण का संरक्षण है ये आपका जो है ये आर्टिकल फोर्टी, फोर्टी एट का के तहत जो है नीति निर्देशक तत्वों के तहत है, और आपका इक्यावन का के छह के छह या कह सकते हैं जी के तहत जो है ये आपका मौलिक कर्तव्य के तहत भी आता है। अगला है संसद की संयुक्त बैठक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? यहाँ देखिए हिंदी वाले में यहाँ पर आर्टिकल 109 लिखना इन्होंने छोड़ दिया, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा इंग्लिश वाले में 109 लिखा, यहाँ नहीं लिखा। तो अनुच्छेद 109 कुछ दशाओं में संसद की दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान करती है, नहीं, ये गलत है क्योंकि 108 में किया गया है, ठीक है, पहला गलत हो गया। दूसरा, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का जैसा स्पीकर करता है ये सही है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालो, कालानुक्रम है? सबसे पहले यूनानी आते हैं, फिर शक आते हैं, फिर कुषाण आते हैं। तो यहाँ पे देखिए यूनानी, शक, पहलो, कुषाण इस प्रकार से हैं। यहाँ पे ए ऑप्शन है। मिलिंद पर हो राजा मिलिंद तथा एक बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है, यह वह भिक्षु कौन थे? नागसेन थे, ठीक है, राजा मिलिंद और नागसेन के मध्य में। अगला है चरक संहिता कितने अध्यायों खंडों में विभाजित है? तो यह एक, यह जो 120 अध्याय और 8 खंडों में, 120 अध्याय 8 खंडों। वैदिक कालीन प्रशासन में भाग दुह, भाग दु कौन अधिकारी था? तो ये जो है आपका भागदुह राजस्व कर जमा करने वाला अधिकारी होता था, राजस्व कर, राजस्व कर जमा करने वाला अधिकारी। अगला है पुरातात्विक स्थल और वर्तमान स्थल कहाँ, स्थान कहाँ पे है? देखिए नेवासा कहाँ पे है? नेवासा आपका महाराष्ट्र 3 से मिलाइए। ईशमपुर कहाँ पे है? कर्नाटक 4 से मिला लीजिए। डिडवाना कहाँ पे? डिडवाना जो है राजस्थान में है, 1 से मिला लीजिए। गुड्डियाम गुफा, गुड्डियाम गुफा तमिलनाडु में है, तो 2 से मिलाइए। तो ये आपका क्या हो जाएगा? 3 4 1 2, ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा संस्कृत के पूर्वी सीमांत का निर्धारण करता है? तो पूर्वी सीमांत का निर्धारण आलमगीरपुर करता है, जो कि उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में है, मेरठ के पास। हड़प्पा ये नहीं है। राखीगढ़ी कहाँ पे? हरियाणा में है और मांडा आपका जम्मू कश्मीर में है। आगे बढ़ते हैं, अगला है पुराणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला, विष्णु पुराण से मौर्य वंश की जानकारी मिलती है, सही है। वायु पुराण गुप्त वंश की शासन व्यवस्था पर प्रकाश डालता है, ये भी सही है। और ध्यान रखिएगा, मत्स्य पुराण में सातवाहन वंश के बारे में जानकारी मिलती है, तो यहाँ पे दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म दर्शन और प्रचारक सही सुमेलित है? देखिए, वैशेषिक के प्रणेता कौन थे? वैशेषिक के प्रणेता जो है कणाद या उलूक थे। वहीं पतंजलि जो है योग के थे, तो ये सही नहीं। मीमांसा, पूर्वी पूर्व मीमांसा के जैमिनी थे, पूर्व मीमांसा के प्रणेता जो है जैमिनी थे, तो ये भी सही नहीं है। न्याय के प्रणेता गौतम, ये सही है। उत्तर मीमांसा के प्रणेता कौन थे? उत्तर मीमांसा के बादरायण थे, उत्तर मीमांसा के बादरायण थे, जबकि कपिल जो है वो सांख्य, सांख्य के प्रणेता थे। आगे चलते हैं, यहां पर सी ऑप्शन हो जाएगा। कैप्टन हॉकिंस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कौन सा सही है? तो देखिए, पहला, वह 1911 में जेम्स प्रथम के दूत के रूप में भारत आया था, नहीं, 1911 में, सॉरी, 1611 में, 1611 में नहीं बल्कि 1608 में आया था, ठीक है। तो यहां पर आपका जो पहला कथन है वो सही नहीं है, गलत है। दूसरा, वह तुर्की भाषा का बहुत अच्छा ज्ञाता था, यह कथन सही है, तो यहां पर आपका ऑप्शन बी सही होना चाहिए, ठीक है। परंतु आयोग ने जो है डी माना है, ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है, तो ध्यान रखिएगा, आपका आयोग ने डी माना है, जबकि इसका सही क्या होना चाहिए, तुर्की भाषा में। क्योंकि ये देखिए मुगल शासक जहांगीर के दरबार में आता है और जहांगीर से इसकी जो बात होती है वो तुर्की भाषा में होती है, क्योंकि जहांगीर तुर्की भाषा जानता था, वहां बोली जाती थी मुगल काल में, और जेम्स ये जो आपका कैप्टन हॉकिंस था ये तुर्की भाषा का अच्छा जानकार था। आगे बढ़ते हैं, अगला है खरीतादार। खरीतादार कौन था? खरीतादार फरमानों को भेजने वाला अधिकारी। अगला है, दो सूचियां हैं, पुस्तक और विषय। देखिए मिरात ए सिकंदरी में क्या है? मिरात ए सिकंदरी में गुजरात विजय के बारे में है। किसके बारे में? गुजरात विजय, तो चार मिलेगा। बुरहाने माशिर, बुरहाने माशिर में बहमनी के अहमदनगर का इतिहास दिया गया है, तो दो से मिला दीजिए। रियाज उस सलातिन, रियाज उस सलातिन में बंगाल का इतिहास है, रियाज उस सलातिन में बंगाल का इतिहास दिया गया है, तो एक से मिलाइए। रियाज उल इंशा, रियाज उल इंशा में महमूद गवां के पत्रों का संग्रह है, तो ये तीन से मिला दीजिए, तो क्या हो जाएगा आपका four two one three, A option हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देखिए इल्तुतमिश जो है रजिया का पिता थे, सही है। शाह तुर्कन इल्तुतमिश की पत्नी थी, सही है। हमीदा बानू बेगम अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी थी, नहीं, हमीदा बानू बेगम जो है हुमायूं की बेगम थी, हुमायूं की पत्नी थी और अकबर की माता थी, तो यहाँ पर आपका सी सही नहीं है। गुलबदन बेगम बाबर की पुत्री थी और अकबर की बुआ थी। अगला है निम्नलिखित पेशवाओं के शासनकाल पर विचार कीजिए तथा उन्हें कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें सबसे पहले बालाजी विश्वनाथ आते हैं, बालाजी विश्वनाथ, फिर बाजीराव प्रथम आते हैं, फिर तीसरे बालाजी बाजीराव आते हैं, परंतु उनका नाम नहीं है, तो वन टू, फिर माधव राव आते हैं चार, फिर नारायण राव तीन, तो one two four three, one two four three, one two four three आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कश्मीर के किस शासक ने जजिया और गौ हत्या को समाप्त किया था? जैनुल आबदीन ने। निम्नलिखित में से कौन फिरोज तुगलक के नागरकोट अभियान के दौरान संग्रहित 300 संस्कृत पुस्तकों का अनुवाद किया, किसने किया था? तो ये मोहम्मद, ये किया था किसने? अजीजुद्दीन खान ने, अजीजुद्दीन खान ने। अगला है संगीत की टप्पा शैली निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के दरबार में परिष्कृत परिष्कृत एवं विकसित हुई थी? तो मोहम्मद शाह के दरबार में। निम्नलिखित में से कौन कवित्री या कवित्री व पुस्तक सही सुमेलित नहीं है? देखिए, दयाबाई की पुस्तक है आपका विनय मालिका सही है, सहो, सहजोबाई की सहज प्रकाश सही है, गंगाबाई की गणेश देव लीला नहीं है, यहाँ पे सी वाला सही नहीं है, सोन कुमारी की स्वर्णवेली की कविता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन एक अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का स्थान और विद्रोह का आरंभ सही सुमिलित नहीं है? बैरकपुर में उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को, मेरठ में दस मई अठारह सौ सत्तावन को, लखनऊ में चार जून अठारह सौ सत्तावन को, परंतु झांसी में ग्यारह मई अठारह सौ सत्तावन को नहीं होता। झांसी में आपका छह जून छह जून अठारह सौ सत्तावन को और ये चार अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन तक चलता है, तो यहाँ पे डी वाला सही सुमेलित नहीं है। अगला है 1918 के संयुक्त प्रांत किसान सभा का गठन निम्न से किस नेता ने किया था? तो इसका गठन जो है इंद्रनारायण द्विवेदी ने, गौरीशंकर मिश्र, इंद्रनारायण द्विवेदी और आपका मदन मोहन मालवीय, इन लोगों ने मिलकर किया था, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन दिल्ली में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने के लिए उत्तरदायी था? कौन था? अनुशीलन समिति, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा 120 सदस्यों वाले चैम्बर ऑफ प्रिंसेस की व्यवस्था की गई थी? 1919 के अधिनियम के माध्यम से। ईबी रामास्वामी नायकर, ईबी रामास्वामी नायकर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? दो कथन है, उन्होंने असहयोग आंदोलन में हिस्सा लिया, सही है। उन्होंने 1925 में कांग्रेस छोड़ दी, ये भी सही है। दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा आजाद हिंद फौज के हिस्से के रूप में गठित महिला रेजिमेंट का क्या नाम था? तो रानी झांसी रेजिमेंट था। अठारह सौ सत्तावन बरेली उत्तर प्रदेश में क्रांति का नेता कौन थे? खान बहादुर खान थे, खान बहादुर खान। कालक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित घटनाओं में से कौन सी अंतिम थी? तो कौन सी? देखिए, होम रूल, होम रूल आंदोलन आपका 1916 का है, 1915-16 का, ठीक है। खिलाफत आंदोलन 1920 का है, जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 का है, 13 अप्रैल 1919 का है, ठीक है। मोपला विद्रोह 1921 केरल में मालाबार तट पर, तो ये डी वाला सबसे लास्ट में आएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन महिला स्वतंत्रता सेनानी भारत छोड़ो आंदोलन संबंधित नहीं थी? देखिए, मातंगिनी हजारा, अरुणा आसफ अली, आपका कनकलता बरुआ, ये जो है भारत छोड़ो आंदोलन संबंधित, परंतु शांति घोष जो है, शांति घोष इससे संबंधित नहीं थी। शांति घोष 1931 में युगांतर पार्टी में शामिल हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सहायक नदी और सहायक नदी और नदी सही सुमेलित नहीं है? गोदावरी की सहायक नदी मंजरा है, गोदावरी की मंजरा है, कावेरी की हेमावती है, कृष्णा की मालप्रभा है, परंतु महानदी की प्राणहिता नहीं, प्राणहिता गोदावरी की है, ठीक है। तो यहाँ पे डी वाला सही नहीं है। अगला निम्नलिखित में से किस स्थान पर अलकनंदा का भागीरथी नदी, किस स्थान पर अलकनंदा एवं भागीरथी नदी मिलती है? तो ये आपका देवप्रयाग में, कहां पर? देवप्रयाग में। देखिए, विष्णु प्रयाग में आपका विष्णु गंगा और धौली नदी मिलती है, कर्णप्रयाग में अलकनंदा और पिंडार नदी मिलती है, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी मिलती हैं।
बद्रीनाथ के पास से आपका अलकनंदा निकलती हैं और केदारनाथ के पास से आपकी मंदाकिनी नदी निकलती हैं। अगला निम्नलिखित कथनों में से लेटेराइट मिट्टी के विषय में कौन सा कथन सही सही है? पहला, यह मिट्टी उच्च तापमान एवं भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में विकसित होती है, यह कथन आपका सही है। दूसरा, इस मिट्टी में लौह ऑक्साइड एवं एल्युमिनियम की कमी पाई जाती नहीं, यह कथन गलत है, कमी नहीं पाई जाती। तो पहला कथन सही है, ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है परावैगनी विकिरण को, परावैगनी विकिरण को अवशोषित करने वाली ओजोन परत किस वायुमंडलीय स्तर में स्थित है? तो समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर में। अगला है भारत की प्रमुख नदियों व उनके उद्गम स्थलों को जोड़े बनाइए। यमुना कहाँ से निकलती है? यमुनोत्री चार से मिलाई। कृष्णा, कृष्णा नदी जो है आपकी महाबलेश्वर की चोटी से तीन से मिलाई। गोदावरी आपकी नासिक के त्र्यंबक पहाड़ी से तो दो से। महानदी सिंघावा मध्य प्रदेश वन से, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा? Four three two one, four three two one आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है कथन कारण का प्रश्न है कि अभिकथन है कि दक्षिण पश्चिम मानसून, दक्षिण पश्चिम मानसून मौसम के दौरान तमिलनाडु तट शुष्क रहता है, सही है। कारण तमिलनाडु तट बंगाल की खाड़ी के शाखा के समानांतर स्थित है और दक्षिण पश्चिम मानसून की अरब सागर वृक्ष छाया क्षेत्र में स्थित है। ये दो के दोनों कथन सही है और व्याख्या भी हो रहा है, इसलिए आपका डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला, रामगंगा नदी कन्नौज के पास गंगा नदी मिलती है, सही है। बेतवा नदी प्रयागराज के पास यमुना नदी मिलती है, नहीं। बेतवा नदी जो है वो कहां पर? हमीरपुर, हमीरपुर जो कि बुंदेलखंड क्षेत्र में आता है, हमीरपुर के पास यमुना नदी में मिलती है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, ए ऑप्शन हो जाएगा। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? तो चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये आपका चंदौली में है। कहां पर है? चंदौली में। सोनभद्र में कौन सा है? सोनभद्र में कैमूर वन्यजीव विहार है। बहराइच में कतरनिया घाट वन्यजीव विहार है, कतरनिया वन्यजीव विहार। लखीमपुर खीरी में किशनपुर वन्यजीव विहार है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक, कौन सा एक युग में सही सुमेलित नहीं है, दर्रे और राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में। देखिए आगिल दर्रा जो है सही है, सही सुमेलित नहीं नहीं बताना, कौन सा सही सुमेलित ये बताना है। आगिल दर्रा आपका लद्दाख में है, दीफू दर्रा जो है ये आपका अरुणाचल प्रदेश में है, नीति दर्रा आपका उत्तराखंड में है, तो सी वाला यहाँ पर सही है। माना, नीति, लिपुलेख ये आपके उत्तराखंड में है, तो माना आपका हिमाचल नहीं है, ठीक है। अगला है शिव शिव शिवाना समुद्र, शिवाना समुद्र एवं कल्पक्कम क्रमशः किस लिए महत्वपूर्ण है? तो जल शक्ति और नाभिकीय ऊर्जा के लिए। शिवाना समुद्र जल शक्ति के लिए, कल्पक्कम नाभिकीय ऊर्जा के लिए, तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, देखिए इस कथन पर भी विवाद था, ठीक है, इस कथन पर विवाद था। राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग बारह दशमलव आठ प्रतिशत जो है वन है। इसमें जो आयोग ने है ए पहला दूसरा दोनों सही माना था, ठीक है, परंतु यहाँ पे देखें दोनों ही सही नहीं है। राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग बारह दशमलव आठ परसेंट वन है, नहीं। जो 2021 की रिपोर्ट है इसके तहत वनावरण जो उत्तर प्रदेश में है वो 6.15 परसेंट है, जबकि वृक्षावरण कितना है 3.08 परसेंट है। और दूसरा जो कथन है कि जौनपुर, गाजीपुर, बलिया जिलों में कोई वन भूमि नहीं है, सही नहीं है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह और देश का युग्म जो है सही सुमिलित नहीं है? रोटरडम नीदरलैंड में, इगारका चीन में नहीं, इगारका आपका कहाँ पे? रशिया में है, तो बी वाला सही नहीं है। मॉन्टेवीडियो उरुग्वे, जकार्ता इंडोनेशिया। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? बेंगुला प्रसाद बेंगुला जो है प्रशांत महासागर की एक ठंडी धारा नहीं है, प्रशांत महासागर की नहीं, अटलांटिक महासागर या अंध महासागर की ठंडी धारा है, तो ये गलत है। दूसरा, यदि सूर्य पृथ्वी तथा चंद्रमा एक सीध में हो तो यह स्थिति लघु ज्वार की स्थिति होती नहीं, दीर्घ ज्वार की स्थिति होती है, बृहद ज्वार की स्थिति होती है, ठीक है, लघु नहीं बृहद ज्वार की स्थिति होती है। महासागरीय लवणता कर और मकर रेखाओं पर अधिकतम होती है, ये सही है, सी ऑप्शन आपका सही है। पृथ्वी पर प्रतिदिन ठीक 12 घंटे 30 मिनट बाद ज्वार आता नहीं, 12 घंटे 26 मिनट बाद आता है। अगला है संयुक्त राज्य अमेरिका तथा मैक्सिको के बीच सीमा के बीच सीमा पर स्थित नदी कौन सी है? तो ये है रियो गाड्रे, रियो गाड्रे है, ठीक है। अगला है निम्नलिखित रेगिस्तानों पर विचार कीजिए तथा उन्हें उनके आकार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए, सबसे छोटे से सबसे विस्तृत। तो इसमें सबसे छोटा कौन सा है? ये ग्रेट सैंडी मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया का, तो वन आ जाइए। फिर इसके बाद गोबी मरुस्थल आ जाएगा चार, गोबी मरुस्थल चीन और मंगोलिया की सीमा पर है। इसके बाद आपका अरेबियन मरुस्थल आ जाएगा दो, ये आपका जो अरब कंट्री है वहां पे दो। सबसे लास्ट में सहारा मरुस्थल सबसे बड़ा है, ये आपका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है, तो ये तीन हो जाएगा। One four two three, one four two three आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। फिलिपाइंस में नारियल एवं गन्ने की कृषि विकास का श्रेय किसको जाता है? तो ये स्पेन एवं अमेरिका वासियों को जाता है। अगला है दो सूचियां हैं पर्वत और देश। किलिमंजारो पर्वत कहाँ है? तंजानिया में, तीन से मिलाइए। टू, टुबकल, टुबकल कहाँ है? मोरक्को में, वन से मिलाइए। स्टेनली कहाँ पे? स्टेनली जो है युगांडा में, स्टेनली युगांडा में चार से। हांगर कहाँ पे है? हांगर जो है ये आपका अल्जीरिया में है, हांगर आपका अल्जीरिया में है, ठीक है। तो three one, three one four two, three one four two आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा झील और देश सही सुमेलित नहीं है? बैकाल झील रूस में है, मिशिगन संयुक्त राज्य अमेरिका में, ओनेगा कनाडा में नहीं, ओनेगा जो है आपका रशिया में, तो सी सही नहीं है। मराकाइबो वेनेजुएला में है, सही है। अल नीनो के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? पहला, अल नीनो में पूर्वी प्रशांत क्षेत्र में पेरू के तट पर गर्म धाराओं का प्रकट होना शामिल है, सही है। यह गर्म धारा पेरू के तट पर पानी के तापमान को 10 डिग्री तक बढ़ा देती है, जिसमें समुद्र में प्लैंकटन की प्लैंकटन की मात्रा बढ़ जाती नहीं, घट जाती है और इतना नहीं बढ़ता है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन सही है, पहला कथन सही है, दूसरा गलत है, ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर। अगला है दक्षिण गोलार्ध में हवा का बाईं ओर विक्षेपित होने का क्या कारण है? कोरियोलिस बल है, बी ऑप्शन। अगला है निम्न से यूक्रेन का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक केंद्र कौन सा है? डोनेस्टक है, सी ऑप्शन। माउंट न्यूमैन निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है और ये कहां पर है? ऑस्ट्रेलिया में। फरवरी 2023 तक उत्तर प्रदेश में अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत आधुनिकीकरण के लिए कितने रेलवे स्टेशनों की पहचान की गई? One forty nine, one forty nine D option हो गया। दिसंबर 2022 में सुदर्शन प्रहार सैन्य अभ्यास कहाँ किया गया? तो ये भारतीय सेना का अभ्यास था, कहाँ पे? राजस्थान में हुआ था। दिसंबर 2022 में जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक के अनुसार टीयर वन में निम्नलिखित में से कौन अति उच्च सामाजिक प्रगति में शीर्ष तीन स्थानों पर है? तो पौंडीचेरी, लक्षद्वीप और गोवा। पौंडीचेरी, लक्षद्वीप और गोवा है। निसार उपग्रह निम्नलिखित में से किन संगठनों द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया? इसरो और नासा के द्वारा, ए ऑप्शन। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय अवसरों के लिए युवाओं को कौशल प्रदान करने के लिए विभिन्न राज्यों में कितने कौशल भारत अंतर्राष्ट्रीय केंद्र स्थापित किए जाएंगे? तो 30 किए जाएंगे, 30।
तीस किए जाएंगे, तो बी ऑप्शन हो जाएगा आपका। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 प्राप्त करने वाले प्रसिद्ध उपन्यास all the lives the all the lives we never lived के लेखक कौन है? तो ये हैं अनुराधा राय, अनुराधा राय। जबकि साहित्य अकादमी 2023 के पुरस्कार की बात करें तो हिंदी भाषा के लिए संजीव जी को मुझे पहचानो उनके उपन्यास को दिया गया। अंग्रेजी भाषा में आपका नीलम शरण गौर को उनके, उनकी रचना रेक्वियम इन रागा जानकी के लिए दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला है खनिज संपदा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है। यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं। पहला है जम्मू कश्मीर के रिया-, रियासी जिले में लिथियम के स-, अनुमानित संपदा भंडार मिले हैं, यह कथन आपका सही है। दूसरा, भारत अनेक खनिजों त-, जैसे यथा लिथियम, निकल तथा कोबाल्ट के लिए आयात पर निर्भर है, यह भी सही है। दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। देखिए फरवरी 2023 में भारत के सबसे बड़े हेलीकॉप्टर निर्माण संयंत्र का उद्घाटन निम्नलिखित में किस स्थान पर हुआ? तो कर्नाटक के तुमकुर में। गोल्डन ग्लोब पुरस्कार विजेता गीत नाटू नाटू के रचनाकार कौन है? एम एम किरवानी है, बी ऑप्शन। भारतीय जैविक डेटा केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? हरियाणा में, ए ऑप्शन। भारत की जी ट्वेंटी प्रतीक चिन्ह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? दो कथन है। प्रतीक चिन्ह में सात पंखुड़ियों वाला कमल है, सही है। प्रतीक चिन्ह की सात पंखुड़ियां सात महाद्वीपों को प्रतिनिधित्व करती हैं, दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से किस स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी को जनवरी 2023 में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया? आईएनएस वागीर को, तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर। अगला है दिसंबर 2022 में न्यूजीलैंड ने अपनी ने अगली पीढ़ी के लिए धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला कानून पारित किया। न्यूजीलैंड का लक्ष्य कब तक धूम्रपान मुक्त होना है? 2025 तक, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। जनवरी 2023 में किस एयरलाइन का विमान नेपाल में दुर्घटनाग्रस्त हुआ? यति एयरलाइन का, Yeti airline, D, D option हो जाएगा। निम्नलिखित में किसने स्पेयर पुस्तक लिखी है? तो प्रिंस हैरी ने। अगला है पोप बेनेडिक्ट सोलहवें, जिनका हाल ही में निधन हुआ, के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ऐसे सही है? दो कथन है। वह जर्मनी के मूल निवासी थे, सही है। वह 600 वर्षों में इस्तीफा देने वाले पहले पोप थे, दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। एससीओ फिल्म शंघाई सहयोग संगठन फिल्म महोत्सव 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? दो कथन है। शंघाई सहयोग संगठन की भारत की अध्यक्षता के दौरान एससीओ फिल्म महोत्सव आयोजित किया जा रहा है, सही है। एससीओ फिल्म महोत्सव में एससीओ देशों की फिल्में दिखाई जाएंगी, दोनों के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से किसे जनवरी 2023 में न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया? देखिए 2023 में जो है जेसिंडा अर्डन के मतलब इस्तीफे के बाद जो है क्रिस हिपकिंस चुने गए थे, परंतु जो अभी हाल ही में जो यहाँ पे चुनाव हुए थे आपका जुलाई वगैरह में, तो अब जो वर्तमान में जो यहाँ के प्रधानमंत्री हैं वो कौन है? क्रिस्टोफर लक्सन है, वर्तमान में क्रिस्टोफर लक्सन है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से कौन सा शहर भारत की अध्यक्षता के दौरान जी ट्वेंटी के दो सौ सत्रों में से ग्यारह बैठकों के लिए स्थान के रूप में शामिल नहीं है? देखिए उत्तर प्रदेश में चार जगह चिन्हित किए गए थे जहां पे ग्यारह बैठकें होनी थी, आगरा, वाराणसी, ग्रेटर नोएडा और लखनऊ। कानपुर इसमें शामिल नहीं है, सी ऑप्शन। देखिए आपका लखनऊ में एक मीटिंग, ग्रेटर नोएडा में एक मीटिंग, वाराणसी में छह और बाकी शेष आगरा में। सबसे अधिक वाराणसी में मीटिंग होनी थी जो जो यूपी के चार थे उसमें से। अगला है कथन कारण का प्रश्न है। अभिकथन है कि फरवरी 2023 में बारह चीतों को दक्षिण अफ्रीका से भारत लाया गया था, सही है। कारण चीतों की आबादी को सुधारना भारत की प्राथमिकता है, तो कथन कारण दोनों ही सही है और व्याख्या भी हो रहा है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा।
अगला है, डीकिन विश्वविद्यालय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? पहला, यह एक स्वतंत्र परिसर के माध्यम से भारत में प्रवेश करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय सही है। इसे महाराष्ट्र में स्थापित किया जा रहा है? नहीं, इसे गुजरात में स्थापित किया, गुजरात के गिफ्ट सिटी में स्थापित किया जा रहा है। तो पहला सही, दूसरा गलत, ए ऑप्शन हो जाएगा। भारतीय मूल के किस व्यवसायी को साउथ वार्क के लंदन ब्यूरो, लंदन बरो का मेयर दूसरी बार चुना गया है? तो सुनील चोपड़ा को। किसको? सुनील चोपड़ा को। अगला है, 25 दिसंबर 2022 को निम्नलिखित में से किस देश द्वारा 1 जनवरी 2005 के बाद जन्मे हुए पुरुषों के लिए एक वर्ष की सैनिक सेवा अनिवार्य कर दी गई? ताइवान में की गई है, ताइवान में। अगला है, 2 फरवरी 2023 को निम्नलिखित में से किस देश ने केंद्रीय बैंक के अपने करेंसी नोट से ब्रिटिश राजशाही को हटाने की घोषणा की है? ऑस्ट्रेलिया ने की है। निम्नलिखित में से किस सिद्ध दोष के अनुसार या आधार पर फरवरी 2023 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक द्वारा अपनी सरकार से वित्त मंत्री नदीम जानवी को हटा दिया गया? तो ये गोपनीयता, ये टैक्स स्कैंडल में, किसमें? टैक्स स्कैंडल में हटाया गया। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व जो है नोबल गैस नहीं है? आर्गन है, क्रिप्टन है, रेडॉन है, परंतु एक्टिनियम नहीं है, डी ऑप्शन। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अग्नाशय के लैंगरहैंस के आइलेट की बीटा सेल कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है? तो यह है आपका इंसुलिन। किस प्रकार का टीका डिप्थीरिया से बचाता है? तो ये टॉक्सॉइड है, टॉक्सॉइड, ए ऑप्शन। देखिए डिप्थीरिया जो है आपका बैक्टीरिया से होने वाला या जीवाणु से होने वाला रोग है। ये कौन से बैक्टीरिया से? क्रोनी बैक्टीरियम डिप्थीरिया से होता है। वहीं अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एमआरएनए वैक्सीन है जिसका उपयोग कोविड नाइन्टीन संक्रमण के विरुद्ध किया जाता है? तो ये है आपका मॉडर्ना। कौन सा है? मॉडर्ना है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक जैव विविधता के ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो यहाँ पे सी वाला, प्राकृतिक वास का विनाश। पौधों में जाइलम परिवहन के लिए जिम्मेदार कौन सा है? तो जल, जाइलम से जल जाता है और आपका जो फाइलम होता है उससे खाद्य पदार्थ या खनिज का परिवहन होता है। गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत वे स्रोत हैं जो कि क्या होते हैं? नवीकरणीय होते हैं। अगला प्रश्न है कि बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बीडीओ किसके लिए एक मानक मानदंड है? तो यह जो है जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में प्रदूषण की जांच के लिए है। अगला है, जलीय पौधा जिसे प्रायः जल प्लवित धान के खेत में जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग में लाया जाता है, वह क्या है? वह है आपका एजोला, बी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे हंसी पैदा करने वाली गैस के रूप में जाना जाता है या लॉफिंग गैस के रूप में? तो नाइट्रस ऑक्साइड, इसका फार्मूला होता है N T O, N two O होता है। अगला है, समुद्री शैवाल किसके महत्वपूर्ण स्रोत हैं? तो ये आयोडीन के हैं। निम्नलिखित में से कौन एक कीटभक्षी पौधा है? तो नेफेंथिस, डी ऑप्शन। मानव हृदय कितने चेंबर्स या घटकों का बना होता है? तो ये इसमें चार चैम्बर होते हैं, चार होते हैं, ठीक है। देखिए जो अगले भाग में एक दायां अलिंद होता है जिसे इंग्लिश में राइट ऑरिकल कहते हैं, और एवं बाई बायां अलिंद होता है लेफ्ट ऑरिकल कहते हैं। तथा पिछले भाग में एक दायां निलय, निलय दायां निलय जिसे राइट वेंट्रिकल कहते हैं, और एक बायां निलय होता है जिसे लेफ्ट वेंट्रिकल कहते हैं। अगला है 2022 में विश्व में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है आपका दसवें स्थान पर है। एक भौगोलिक इकाई जो पानी के को इकट्ठा करती है, भंडारण करती है, पानी छोड़ती है, उसे क्या कहते हैं? उसे जल विभाजक कहते हैं, वाटर सेट कहते हैं।
जल रोकथाम एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम को निम्नलिखित में से किस वर्ष बनाया गया था? तो ये उन्नीस सौ चौहत्तर में। लोटिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण कौन सा है? नदी है। अगला है आपका भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity स्थित है कहां पे? गुजरात के जामनगर में। निम्नलिखित में से प्राकृतिक रेशम का एक घटक कौन सा है? तो इसमें नाइट्रोजन है। ठीक है, रेगिस्तान में आवास करने वाले जानवर कहलाते हैं मरुद्भिद जानवर। अगला है, दो सूचियां दी गई हैं, व्याधि और कारक, मतलब डिजीज और वो किस वजह से होता है। तो पेप्टिक व्रण, यहाँ देखिए विषाणु लिखा है जबकि यहाँ पर बैक्टीरिया होना चाहिए, इंग्लिश में बैक्टीरिया है, तो पेप्टिक व्रण बैक्टीरिया से, जीवाणु से, तो यहाँ पे चार से मिलाइए। डेंगू जो होता है विषाणु या वायरस से, दो से मिलाइए। फील पाँव आपका कृमि से तीन से, मलेरिया प्रोटोजोआ से तो दो से हो जाएगा। तो यह क्या हो जाएगा? Four one three two, four one three two B option हो जाएगा। पोषक स्तर बनते हैं किससे? खाद्य श्रृंखला में जीवों के संबद्ध होने से, ए ऑप्शन। राष्ट्रीय उद्यानों में अनुवांशिक विविधता का रख रखाव किया जाता है किस फॉर्म में? इन सीटू संरक्षण के रूप में। ठीक है, जबकि जो जू वगैरह होते हैं वहां पे एक्स सीटू संरक्षण होता है। भारत के किस भाग में हंगुल नाम का हिरण पाया जाता है? तो जम्मू कश्मीर के दाचीगाम जो राष्ट्रीय वन है, नेशनल पार्क है, वहां पर। अगला है, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक नहीं है? बायोडिग्रेडेबल, तो देखिए घरेलू अपशिष्ट मल पदार्थ मूत्र है, परंतु कीटनाशक बायोडिग्रेडेबल नहीं है। अगला है केंद्रीय बजट 2023-24 में कुल परिव्यय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ब्याज भुगतान के लिए बीस परसेंट सही है, करों एवं शुल्कों में राज्य की भागीदारी अट्ठारह परसेंट सही है, रक्षा व्यय में आठ परसेंट सही है, सब्सिडी आपका नौ परसेंट नहीं है, सब्सिडी आपका सात परसेंट है। ठीक है, यहाँ पे डी सही नहीं है। अगला है, दो सूचियां हैं जनसंख्या के सिद्धांत और सिद्धांतों के प्रतिपादक। देखिए उपयुक्त जनसंख्या सिद्धांत, उपयुक्त जनसंख्या सिद्धांत ये एडविन केनन का है, तो तीन से मिला दीजिए। वहीं सामाजिक उपसमायोजन सिद्धांत ये आपका जो है हेनरी जॉर्ज का है, हेनरी जॉर्ज, चार से मिला दीजिए। और जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत जो है ये थॉम्पसन का है, तो वन से मिलाइए। जनसंख्या खाद्यान्न आपूर्ति सिद्धांत जो है माल्थम, माल्थस का है, दो से मिला दीजिए। तो three four one two, three four one two आपका three four one two A option हो जाएगा। अगला है संसाधनों को उपयोग, संसाधनों के उपयोग तथा भविष्य के लिए उनके संरक्षण की आवश्यकता को संतुलित करने को हम क्या कहते हैं? तो इसे सतत विकास कहते हैं। क्या कहते हैं? सतत विकास कहते हैं। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा सतत विकास का लक्ष्य नहीं है जिसे 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया? तो लैंगिक समानता है आपका, ये गोल नंबर पांच है। शून्य भूख है गोल नंबर टू, अच्छा स्वास्थ्य एवं भलाई गोल नंबर थ्री है, अंतरिक्ष अनुसंधान इसमें शामिल नहीं है, डी ऑप्शन शामिल नहीं है। अगला है कथन कारण का प्रश्न है कि देश के पर्यावरण को बनाए रखने के लिए जनसंख्या नियंत्रण आवश्यक है, सही है। कारण जनसंख्या में तीव्र वृद्धि के कारण पर्यावरण संतुलन बना रहता नहीं, पर्यावरण संतुलन बिगड़ जाता है, तो अभिकथन सही है, कारण गलत है। तो यहाँ पर आपका ए सही सत्य है, आर गलत है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है आपका 2022-23 के लिए गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस का विषय क्या है? व्यवहार के लिए, व्यवहार में सभी के लिए गरिमा। अगला है आर्थिक विकास में मानव संसाधन का योगदान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ऐसे सही है? दो कथन दिए गए हैं। पहला है आर्थिक विकास का जनसंख्या वृद्धि पर प्रभाव और दूसरा जनसंख्या वृद्धि का आर्थिक विकास पर प्रभाव, दोनों पड़ता है, तो दो के दोनों कथन सही है, यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है भारत में जनगणना का कार्य सर्वप्रथम कब किया गया था? तो उन्नीस सौ अठारह सॉरी, अठारह सौ इकहत्तर में लॉर्ड मेयो के काल में, और इसे कह सकते हैं ऑर्गेनाइज वे में जो है किया गया अठारह सौ इक्यासी में। अगला है, दो सूचियां सतत विकास लक्ष्य और संबंधित किससे हैं। देखिए S D G ten, S D G ten जो है ये असमानताओं में कमी संबंधित तीन से मिलाइए। एस डी जी तेरह, एस डी जी तेरह जो है जलवायु क्रिया से, क्लाइमेट आपका क्लाइमेटिक एक्शन से है, तो आप वन इसको जो है तेरह को वन से मिला दीजिए। वहीं एस डी जी चौदह जो है, एस डी जी चौदह जो है ये पानी के नीचे का जीवन, ठीक है, लाइफ बिलो वाटर है, तो ये आप इसको मिला दीजिए चार से। एस डी जी पंद्रह क्या है, जमीन पर जीवन है, ठीक है, तो ये आप दो से मिला दीजिए, तो three one, three one four two, three one four two आपका हो जाएगा three one four two D option. The challenge of world poverty, the challenge of world poverty पुस्तक किस, किसने लिखी? गुन्नार मिर्डल ने। निम्नलिखित में से कौन सा जननी सुरक्षा योजना का मुख्य उद्देश्य है, प्रमुख उद्देश्य है? तो मातृ मृत्यु तथा नवजात मृत्यु दर में कमी करना, D option, D option. Rio शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे का एजेंडा 21 संबंधित है किससे? सतत विकास से, सस्टेनेबल डेवलपमेंट से। अगला है, संधारणीय विकास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर आपके पास दो कथन दिए गए हैं। पहला है, पहला है कि वैश्विक सूचक संरचना तथा राष्ट्रीय सांख्यिकी व्यवस्थाओं द्वारा प्रस्तुत एक क्षेत्रीय आधार पर संकलित सूचना के आधार पर संयुक्त राष्ट्र महासचिव एक वार्षिक संधारणीय विकास लक्ष्य रिपोर्ट प्रस्तुत करता है, करते हैं। ये कथन सही है। दूसरा, वैश्विक संधारणीय विकास रिपोर्ट हर तिमाही संयुक्त राष्ट्र महासभा में चतुर्वार्षिक संधारणीय विकास लक्ष्य के विषयों को पुनरावलोकन हेतु प्रस्तुत की जाती है। ये कथन सही नहीं है। पहला सही है, दूसरा गलत है। ए ऑप्शन, मानव विकास रिपोर्ट 2021-22 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए पहला, मानव विकास सूचकांक में भारत की श्रेणी, भारत की श्रेणी जो है 2020 में 130 से उन्नत होकर के अपग्रेड होकर के 2022 में 132 हो गई। ये कथन गलत है, क्योंकि देखिए 2020 में 131 थी और उससे घट करके 2022 में 132 हुई है, ठीक है, तो ये अपग्रेड नहीं हुई है बल्कि क्या हुई है, ये नीचे की तरफ गिरी है। तो पहला गलत है। दूसरा, मानव विकास सूचकांक भारत की श्रेणी 2020 में 130 से 2022 में 132 गिर गई, तो यहाँ पर भी देखिए एक सौ इकतीस से एक से एक सौ इकतीस से जो है गिर करके 132 हो गई है। तो दोनों कथन यहाँ पर गलत है, परंतु आयोग ने जो है दूसरे वाले कथन को सही माना है, सही माना है, पहले को गलत माना है। तो यहाँ पर आपका दोनों गलत है, परंतु आयोग ने बी माना है, ठीक है। प्राकृतिक संसाधनों का वर्तमान पीढ़ी द्वारा इस प्रकार से उपभोग किया जाए कि प्राकृतिक संसाधनों का न्यूनतम क्षण हो, तो यह किस प्रकार का विकास कहलाएगी? तो यह सतत विकास कहलाएगी। अगला है, पीएम गतिशक्ति योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा यह से सही है? पहला, पीएम गतिशक्ति राष्ट्रीय योजना का शुभारंभ 2022 में किया गया, नहीं 2022 में नहीं, 2021 में किया गया, तो पहला गलत है। दूसरा, राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन में सात इंजनों, सड़क, रेल, एयरपोर्ट, बंदरगाहों, जनसंचार साधनों, जलमार्गों और लॉजिस्टिक अवसंरचनाओं के संबंधित परियोजनाओं पीएम गति शक्ति ढांचे के साथ जोड़ा जाएगा। तो पहला गलत है, दूसरा सही, बी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक क्रिया नहीं है? किसानी, नौकरी, परिवहन या आर्थिक क्रिया, परंतु स्वैच्छिक समाज सेवा यह आर्थिक क्रिया नहीं है। संघीय बजट दो हज़ार तेईस चौबीस की में योजनाओं के अनुसार आवंटन के संदर्भ में निम्न कथनों में से कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? पहला, पिछले वर्ष की तुलना में मनरेगा हेतु आवंटन में सर्वाधिक प्रतिशत कटौती दर्ज की गई, ये कथन सही है। दूसरा, पिछले वर्ष की तुलना में जल जीवन मिशन हेतु आवंटन में सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई, ये कथन सही गलत है। तो पहला सही है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा। भारत में जनसंख्या स्थायित्व का लक्ष्य किस वर्ष तक निर्धारित किया गया? 2070 तक किया गया, 2070 तक। अगला है, केंद्रीय बजट 2023 में वित्तीय क्षेत्र में राजकोषीय प्रबंधन के लिए कौन सा वाक्य सही है? तो इसमें आपका जो बी ऑप्शन है, बी ऑप्शन कि जीएसडीपी का 3.5 परसेंट राजकोषीय घाटे की राज्यों को अनुमति है, बी वाला यहां पर सही है। यहां पर जो कुल व्यय है पचपन लाख नहीं बल्कि लगभग 45 लाख था, ठीक है। सेवाओं के बारे में आर्थिक सर्वेक्षण 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला, जुलाई 2022 से credit growth credit growth services 16 percent से ऊपर है, सही है। 75 डिजिटल बैंकिंग इकाइयों की घोषणा वित्तीय सेवाओं को बदलने के लिए की गई, सही है। आपका फैशन, ग्रोसरी और जनरल मर्चेंडाइज 2030 तक भारतीय ई कॉमर्स बाजार के लगभग दो तिहाई हिस्से में अपना स्थान रखेंगे। 2030 तक नहीं है, 2027 तक है ये आंकड़ा, ठीक है। तो सी वाला सही नहीं है। पीएमआई सेवाओं में 2022 जुलाई से सब, जुलाई से सबसे मजबूत विस्तार देखा गया, ये सही है। निम्नलिखित में से कौन सा या से निर्धनता का या के प्रकार है? यहाँ पे चार प्रकार दिए गए हैं, देखिए, पूर्ण या परम निर्धनता और सापेक्ष निर्धनता, दो प्रकार के होते हैं, परंतु आयोग ने जो है व्यक्तिपरक निर्धनता को भी माना है, तो आयोग ने जो है वन टू थ्री माना है। ऐसे आपका ए होना चाहिए, परंतु आयोग ने बी माना है, ठीक है। यदि फिर से यही प्रश्न आता है तो आप भी आयोग वाला ही मान करके बी ही मार के आइएगा, वन टू थ्री। निम्नलिखित में से कौन सा एक योजना वर्ष सही सुमेलित नहीं है? दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना 2014 की सही है। Rural housing interest subsidy scheme 2017 की है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूरबन मिशन 2015 की नहीं बल्कि ये फरवरी 2016 की है। तो यहाँ पे सी वाला सही नहीं है। सांसद आदर्श ग्राम योजना 2014 की है। अगला है निम्नलिखित में कौन सी योजना या योजनाएं उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं? देखिए, अनूठी उपहार योजना उत्तर प्रदेश की है, ठीक है। पहला, मातृशक्ति उद्यमिता योजना हरियाणा की है। कौशल्या मातृत्व योजना छत्तीसगढ़ की है। स्त्री निधि योजना तेलंगाना की है। तो यहाँ पे केवल पहला वाला ही उत्तर प्रदेश का, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम केंद्रीय सरकार का कार्यक्रम नहीं और यह उत्तर प्रदेश सरकार की योजना है? मनरेगा, ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, पंडित नेहरू उत्कर्ष योजना, ये केंद्रीय सरकार की योजना है। मनरेगा आपका, मनरेगा नरेगा के नाम से 2 फरवरी 2006 को प्रारंभ की गई थी और इसको मनरेगा नामकरण जो है 2 अक्टूबर 2009 को किया गया था। ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन बारह बारह अप्रैल 2005 का है।
और गंगा एक्सप्रेस वे ये आपका उत्तर प्रदेश की योजना, तो यहाँ पर सी ऑप्शन। अगला है from defence to self reliance पुस्तक के लेखक कौन है? बिमल जलान है, पूर्व आरबीआई गवर्नर बिमल जलान, तो डी ऑप्शन। निम्न में से कौन सा विश्व वेटलैंड दिवस के रूप में जाना जाता है? तो 2 फरवरी को विश्व वेटलैंड दिवस या विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाते हैं। और 2023 में इसकी जो थीम थी वो क्या थी? It's time for wetlands restoration. अगला है विश्व सामाजिक संरक्षण रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है किसके द्वारा? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के द्वारा। मध्याह्न भोजन योजना को पीएम पोषण योजना में किस वर्ष पुनर्-, पुनर्नामित किया गया? मतलब इसका नाम बदला गया 2021 में। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक केंद्रीय बजट विभाग 2023-24 अनुमानित आवंटित राशि सही सुमेलित है? इसमें आपका जो ए ऑप्शन है स्वास्थ्य मंत्रालय नवासी हजार एक सौ पचपन करोड़ रुपए, ये आपका सुमेलित है, बाकी सब सुमेलित नहीं है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोगों ने 150 प्रश्नों को देखा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग जो है 2023 से 2024 के बीच में जो उत्तर प्रदेश आयोग के द्वारा विभिन्न परीक्षाएं कराई गई हैं, तो उन परीक्षाओं का जो GS वाला हल, GS वाला प्रश्न पत्र है और आपका हिंदी का प्रश्न पत्र है, उसको यहाँ पर हम लोग जो है सॉल्व कर, करने का प्रयास कर रहे हैं। तो आज के दिन इस वीडियो में हम लोग जो है आर ओ ए आर ओ 2021 का जो प्री का पेपर रहा है, उस प्री के पेपर के GS वाले प्रश्न पत्र को यहाँ पर हम लोग देखेंगे, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण साबित होगा। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। इसमें आपका पहला प्रश्न है कि जीवाश्म ईंधन के बाद भारतवर्ष की ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? तो यह है आपका सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा का परसेंटेज कितना है? यह है 12.5% लगभग। और वहीं देखिए आपका जीवाश्म ईंधन का है 51.7 है और वायु ऊर्जा का कितना है वो 10.2 है, 10.2% है। अगला है आपका कि निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और उन्हें कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। चार घटनाएं हैं। पहला है भारतीयों द्वारा भारतीयों द्वारा चीनी उद्योग का विकास कब किया गया? ये किया गया 1903 में। 1903 में है। रिसड़ा, ये आपका बांग्लादेश रहा है, पश्चिम बंगाल में प्रथम जूट मिल का प्रारंभ कब होता है? तो ये होता है 1855 में। 1855 में भारत में स्टील का प्रथम बार उत्पादन, उत्पादन जो होता है 1874 में होता है। और बंबई में प्रथम कपड़ा मिल का प्रारंभ कब होता है? 1854 में होता है। तो इसमें देखिए सबसे पहले बंबई में कपड़ा मिल का प्रारंभ होगा तो 4 हो जाएगा। फिर आपका रिसड़ा में प्रथम जूट मिल का प्रारंभ होगा तो आपका 2 हो जाएगा। और फिर आपका भारत में स्टील का प्रथम बार उत्पादन होगा 3 हो जाएगा। और सबसे लास्ट में भारतीयों द्वारा चीनी उद्योग का विकास होगा 1 हो जाएगा। Four, four two three one, four two three one आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है यहाँ पे बताना कौन सा सही सुमेलित नहीं है। पूर्व मध्यकालीन उत्तर प्रदेश के शहर और वर्तमान अवस्थित क्या है? देखिए कोल या कोयल अलीगढ़, महोत्सव नगर महोबा, महोदय श्री कन्नौज, जेजाक भुक्ति कौशाम्बी नहीं बुंदेलखंड रहा है, डी ऑप्शन। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित किस ऐतिहासिक मेले में हिंदू और मुसलमान दोनों आते हैं? तो ये आपका है नौचंदी का मेला। अगला है निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है? तो ये है आपका वुलर झील, जम्मू कश्मीर की वुलर झील है, ठीक है। कोलेरू आंध्र प्रदेश में है, नाल सरोवर गुजरात में है, सांभर राजस्थान में है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगला है समुद्री तूफान, समुद्री चक्रवाती तूफान तौकते किस सागर से उत्पन्न हुआ? तो यह जो है अरब सागर से उत्पन्न हुआ। अगला है मिताली एक्सप्रेस किन दो शहरों के बीच चलती है? तो यह ढाका और न्यू जलपाईगुड़ी के मध्य चलाएगी। अगला है घटते उत्पादकता के क्रम में अधोलिखित में से कौन सा परितंत्र क्रम सही है? देखिए सबसे पहले मैंग्रोव सबसे अधिक होगा, फिर घास का मैदान, फिर झील और फिर सागर आएगा, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। राज्य विधानमंडल की बैठक आयोजित करने के लिए कोरम गणपूर्ति कितना है? तो डी ऑप्शन देखिए दस सदस्य या कुल सदस्यता का दसवां हिस्सा जो भी अधिक हो। अगला है एक सितार में किस प्रकार की ध्वनि तरंगें उत्पन्न होती हैं? तो अप्रगामी एवं अनुप्रस्थ, अप्रगामी अनुप्रस्थ मतलब स्टेशनरी एंड ट्रांसवर्स, जो ध्वनि तरंग होती है वो ट्रांसवर्स होती है। आगे बढ़ते हैं, भारत में जिन व्यवसायों का विनियोग एक करोड़ एक करोड़ रुपए तक, तक तथा कारोबार पांच करोड़ रुपए तक उन्हें जाना जाता है किस रूप में? इसे सूक्ष्म उद्योग के रूप में जाना जाता है, सूक्ष्म उद्योग, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है आपका निम्न ऋतुओं को भारतीय कैलेंडर के अनुसार काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले क्या आएगा? सबसे पहले बसंत आएगा, सबसे पहले बसंत तीन लिखिए, फिर ग्रीष्म ऋतु आएगा दो लिखिए, फिर आपका वर्षा ऋतु आएगा चार, फिर सबसे बाद में शरद आएगा तो वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Three three two four one, three two four one आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित राज्यों में से किसने ई राशन कार्ड सर्वप्रथम प्रारंभ किया? तो दिल्ली ने प्रारंभ किया। भारत की संसद द्वारा आपदा प्रबंधन अधिनियम पारित हुआ कब? 2005 में पारित हुआ। अगला है कथन कारण का प्रश्न है कि भारतीय प्रश्नों पर विवेचना के लिए दादा भाई नौरोजी ने अठारह में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की का गठन किया, सही है। कारण वह ब्रिटिश जनमानस को प्रभावित करना चाहते थे। कथन कारण दोनों सही और व्याख्या भी हो रहा है, इसलिए आपका सी ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा, सी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, भारत वन स्थित रिपोर्ट 2021 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजातीय जिलों की संख्या सबसे अधिक है? तो आयोग ने जो माना है वो नागालैंड माना है, परंतु जो आंकड़े देखिए नागालैंड में ग्यारह रहे, मेघालय में ग्यारह है, मिजोरम में आठ है और मणिपुर में नौ है 2019 के अनुसार। ठीक है, तो नागालैंड मेघालय बराबर है। वहीं यदि आप 2021 की रिपोर्ट देखें, 2021 के अनुसार तो नागालैंड में ग्यारह है, मेघालय में सात है, मिजोरम में आठ है, मणिपुर में नौ है। तो यहाँ पे नागालैंड आपका 2021 के अनुसार ये सही होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से विश्व में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? चीन है। दूसरे पे आपका उत्तर भारत है। वर्तमान उत्तर प्रदेश में भारत के प्राचीनतम 16 महाजनपद में से कुल कितने महाजनपद स्थित थे? तो कुल आठ थे। दो एक जैसे बल्ब को किस प्रकार जोड़ने पर अधिक रोशनी मिलेगी? तो दोनों को समानांतर क्रम में जोड़ दिए तो अधिक रोशनी मिलेगी, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कंपनी अधिनियम 2013 का है, भारतीय संविदा अधिनियम 1870 का है, अठारह का है, तो बी वाला सही नहीं है। साझेदारी अधिनियम 1932 का है, वस्तु विक्रय अधिनियम 1930 का है। निम्नलिखित में से कौन विरासत शहरों के समग्र विकास के लिए चुने गए बारह हृदय शहरों में नहीं है? तो आगरा इसमें शामिल है, गया, पुरी, वारंगल शामिल है, परंतु आगरा नहीं है। अगला निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? महिला समृद्धि योजना उन्नीस सौ तिरानवे की है, महिला समृद्धि योजना उन्नीस सौ तिरानवे की है। महिला स्वशक्ति योजना उन्नीस सौ अट्ठानवे की है। महिला साम्राज्य योजना उन्नीस सौ नवासी की है। परंतु राष्ट्रीय पोषाहार मिशन योजना 2003 की नहीं 2001 की है, ठीक है, 2001 की, तो डी वाला सही नहीं है। अगला है अंग्रेजी वर्णमाला के कितने अक्षर एक दर्पण में अपने मूल रूप में समान दिखाई पड़ते हैं, तो ये कुल आपके ग्यारह होंगे। अगला है भारतीय भारतीय सिविल सेवा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से कथन सही है। दो कथन दिए गए हैं, दो कथन दिए गए हैं। पहला, भारत सरकार अधिनियम 1919 में भारतीय सिविल सेवा के लिए एक अलग परीक्षा का प्रावधान किया गया जो भारत में होनी थी, सही है। भारतीय सिविल सेवा में उन्नीस सौ इकतालीस में भारतीयों का प्रतिशत यूरोपवासियों से अधिक था, यह भी सही है। दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, ब्रिटिश भारत में सैन्य बल पर केंद्रीय राजस्व का कुल कितना प्रतिशत व्यय होता था? आयोग ने चालीस परसेंट माना है, ऐसे फिफ्टी टू परसेंट होता रहा है लगभग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दक्षिण एशियाई क्षेत्र के लिए भारत का छह सूत्रीय प्रस्ताव भारत के किस प्रधानमंत्री द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। अगला है कि तुलसी के पौधे का औषधीय महत्व निम्नलिखित में से निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण होता है किसकी? फिनोल तथा फिनोल एवं फ्लेवोनाइड्स की उपस्थिति के कारण होता है। अगला है, निम्नांकित शब्दों में से कौन सा एक शब्द टीचर शब्द से नहीं लिखा जा सकता? तो इसमें जो आपका चेयर है, C H A I R chair, चूंकि इसमें आई कहीं नहीं है इसलिए चेयर हो जाएगा। निम्न से कौन सी योजना है कौशल विकास संबंधित है? तो इसमें देखिए स्टाइप, संकल्प, श्रेयस, ये कौशल विकास संबंधित है, जबकि जो स्ट्राइड है ये यूजीसी की योजना है जो कि अनुसंधान से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे two three four C option हो जाएगा, सी ऑप्शन। अगला है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? रबड़ थाईलैंड में, रबड़ के लिए थाईलैंड मशहूर है। कहवा के लिए मंगोलिया नहीं बल्कि ब्राजील है, तो यहाँ पे बी वाला सही नहीं है। जैतून के लिए स्पेन है, गन्ने के लिए ब्राजील है। सत्रह सितंबर 2021 को शुरू किए गए अखिल भारतीय अभियान एक पहल संबंधित था किससे? तो ये जो है आपका न्याय आपके द्वार संबंधित है, करंट अफेयर का क्वेश्चन है, इसको छोड़ दीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन भारत आने वाला यात्री पुर्तगाल देश का नहीं था? दुराट बारबोसा था, डोमिंगो पायस था, फनाजो फनाओ नुनीज था, परंतु पीटर मुंडी ये इंग्लैंड का था, सी ऑप्शन। अगला है, अंग्रेजों के विरुद्ध बनारस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? राजा चेत सिंह ने। किसने किया था? राजा चेत सिंह ने किया था। भारत कृषि उत्पाद व्यापार एवं वाणिज्य बिल, वाणिज्य बिल जो विधेयक था 2020, इसमें निम्न से किसका उल्लेख नहीं किया गया था? तो इसमें न्यूनतम समर्थन मूल्य का उल्लेख नहीं किया गया था। अगला है, निम्नलिखित में से किस या किन राजा राजाओं को जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना गया? तो गोपाल को और गोपाल को चुना गया था और नंदीवर्मन पल्लव, पल्लव मल्ल को। तो दो और चार सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय आलू केंद्र का मुख्यालय कहाँ है? तो पेरू के लीमा में। काकोरी षड्यंत्र केस में प्रधान आरोपी पंडित रामप्रसाद बिस्मिल को उत्तर प्रदेश किस शहर में फांसी दी गई थी? तो इन्हें जो है गोरखपुर में फांसी दी गई थी। कहां पर? गोरखपुर में दी गई थी। निम्नलिखित पर विचार कीजिए, चार खेलों के नाम दिए गए हैं, बताना इन खेलों को किन खेलों को के खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सम्मिलित किया गया। तो ये जो चारों है कल, कलरियाई पट्टू, थांग, थांगता, मलखम, गतका, इन चारों को सम्मिलित किया गया, तो डी ऑप्शन हो जाएगा।
निम्नलिखित समूह में कौन अलग है? Tokyo, London, New York, Beijing. तो देखिए टोक्यो, लंदन, बीजिंग ये क्या है? राजधानी शहर है, परंतु न्यूयॉर्क राजधानी नहीं है क्योंकि वहां की राजधानी अमेरिका क्या है? वाशिंगटन डीसी है। अगला है दस दिनों से अधिक दिन तक उपवास करने पर लीवर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो लीवर में ग्लूकोज का स्तर कम हो जाता है। अगला निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश कौन सा जनपद नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करते? सात जिले हैं जो सीमा साझा करते हैं, परंतु इसमें आपका कुशीनगर नहीं आता है, कुशीनगर नहीं आता, बलरामपुर, श्रावस्ती, लखीमपुर खीरी आता है, परंतु कुशीनगर नहीं आता है। अगला है लोकगीत और गायन का अवसर, इसे सुमेलित करना। चैती जो है, चैती आपका मौसमी गीत है, चार से मिलाइए। कजरी जो है, कजरी विवाह एवं मौसमी गीत होता है, तीन से मिलाइए। रशिया जो है, रशिया ब्रज का लोकगीत है, दो से मिलाइए। सोहर संस्कार गीत है, तो आपका वन से मिलाइए, तो क्या हो जाएगा आपका four three two one, four three two one A option हो जाएगा। अगला है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के निम्नलिखित गवर्नरों पर विचार करें तो तथा उन्हें कालक्रमानुसार व्यवस्थित करें। तो इनमें देखिए सबसे पहले डी डॉक्टर आई जी पटेल हैं। डॉक्टर आई जी पटेल, इनका कार्यकाल जो है उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर के बयासी तक रहता है। फिर इसके बाद मनमोहन सिंह आते हैं, बयासी से पचासी तक रहते हैं, ठीक है, बयासी से पचासी तक रहते हैं। इसके बाद जो है आपका डॉक्टर सी रंगराजन आते हैं, ये आपका बानवे से लेकर सत्तानवे तक रहते हैं। और फिर सबसे लास्ट में आपके डी सुब्बा राव आते हैं, ये डी सुब्बा राव जो है 2008 से 2013 तक, 2008 से 2013 तक रहते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए क्रम क्या हो जाएगा, क्रम आपका हो जाएगा डॉक्टर आई जी पटेल दो, फिर मनमोहन सिंह चार, फिर डॉक्टर सी रंगराजन वन और फिर डी सुब्बा राव तीन। तो two four two four one three B option यहाँ पर आपका हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, जा दिन जन्म भयो का धरती धस अढ़ाई हाथ, यह उपयुक्त उक्ति या लोकोक्ति का संबंध उत्तर प्रदेश किस ऐतिहासिक विभूति से है? तो यह संबंध है आल्हा से। अगला है, दो सूचियां दी गई हैं, ये बताना है किस स्थान पे किस सन में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। तो मेरठ में देखिए 1946 में होता है, तो तीन से मिलाइए। कानपुर में 1925 में चार से, लखनऊ में 1916 में एक से, बनारस में 1905 में दो से। तो क्या हो जाएगा आपका three four one two, three four one two C option. नदी का जल प्रदूषण मापा जाता है कैसे? डी ऑप्शन देखिए, जल में घुलनशील ऑक्सीजन की मात्रा से। अगला है उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में कार्यबल का प्रतिशत कितना है? तो तेईस दशमलव सात, तेईस दशमलव सात है। भारत में पहला रबर टायर आधारित मेट्रो कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है आपका कहाँ पर? नासिक में, महाराष्ट्र के नासिक में। मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम क्या कहलाता है? गोशामर रेशम कहलाता है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? देखिए चुकंदर से चीनी, शहद से ग्लूकोज और फ्रुक्टोज, कपास में सेलुलोज होता है, दुग्ध में लैक्टोज होता है। ये चार के चारों सही है, one two three four D option हो जाएगा। अगला है कानपुर उत्तर प्रदेश, कानपुर उत्तर प्रदेश स्थित बितरगांव मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? पहला, इस मंदिर का निर्माण पांचवी सदी सदी ईस्वी से छठी सदी ईस्वी के मध्य हुआ, ये कथन सही है। दूसरा, ईंटों से निर्मित यह भारत के प्राचीनतम मंदिरों में से एक है। दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? राज्य और गर्म झरने। हिमाचल प्रदेश में मणिकर्ण मणिकर्ण है, उड़ीसा में तप्त पानी है, महाराष्ट्र में वज्रेश्वरी है, गुजरात में नारायणी नहीं। नारायणी आपका कहाँ पे है? नारायणी राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान में, तो डी वाला सही नहीं है। मोनोक्लाइमेक्स एकल चरम सिद्धांत का प्रतिपादन किया था एफ ई क्लेमेंट्स ने, क्लेमेंट्स ने। A option Uttar Pradesh. Defence corridor में निवेश करने के लिए अगस्त 2021 में किस सरकारी उद्यम ने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया था? तो यह था भारत डायनेमिक्स लिमिटेड ने। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा ही सम्मिलित नहीं है? विदेशी यात्री और भारत भ्रमण वर्ष। फाहियान तीन सौ निन्यानवे से चार सौ चौदह ईस्वी में आता है, वेनसांग नौ छह सौ उनतीस से छह सौ पैंतालीस में आता है, इत सिंह जो है छह सौ उन्यासी से छह सौ पंचानवे, परंतु इसका जो टाइम पीरियड है छह सौ इकहत्तर बहत्तर में से छह सौ तिरानवे चौरानवे है, ठीक है, छह सौ इकहत्तर बहत्तर छह सौ तिरानवे चौरानवे। तो यहाँ पर जो आपका सी वाला है ये सही नहीं, आयोग ने जो है इसका विकल्प क्या बना है सी, परंतु आप ये छह सौ इकहत्तर बहत्तर से देखेंगे तो छह सौ उन्यासी उसी के मध्य में आ जाएगा। अल मसूदी का जो है आपका नौ सौ सत्तावन लिखा, परंतु नौ सौ पंद्रह से नौ सौ सोलह है इसका, तो इस प्रकार से ये थोड़ा सा विवादित है, होना चाहिए डी पर माना गया है सी, आयोग ने सी माना है, ठीक है। यदि फिर से पूछ लेगा तो आप भी सी मार के आइएगा। निम्नलिखित में किस गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकारी, निम्नलिखित में से किसे गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था? तो लहना को, ठीक है। आगे बात करते हैं, दो सूचियां हैं, युद्ध और वर्ष। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब होता है? सत्रह सौ अस्सी से चौरासी में होता है, दो से मिलाइए। द्वितीय आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध कब होता है? सत्रह सौ पचास से सत्रह सौ चौवन में होता है, चार से मिला दीजिए। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध जो है अठारह सौ तीन से अठारह सौ पाँच में होता है, वन से मिला दीजिए। द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध कब होता है? अठारह सौ अठहत्तर से अठारह सौ अस्सी में होता है, तो तीन से मिला दीजिए, तो two four one three, two two four one three आपका ये ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित भारतीय नगरों में मलिन बस्तियों का प्रतिशत 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम रहा है, कहां पर रहा है सबसे कम? तो अहमदाबाद में रहा है। यहाँ पर रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको छोड़ दीजिए। आगे बढ़ते हैं, भारतीय नीति आयोग द्वारा, ये भी आपका करंट का क्वेश्चन है, छोड़िए, इसका उत्तर आपका पंजाब रहा है। अगला है, काशी लीलिमा निम्नलिखित में से किस फसल की प्रजाति है? तो ये भिंडी की प्रजाति, किसकी है? भिंडी की है। ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको छोड़ दीजिए। वैसे इसका उत्तर जो है आपका डी ऑप्शन सिक्स है। भारत में निम्नलिखित में से किसे किसे एक जैव विविधता हॉटस्पॉट माना जाता है? तो पश्चिमी घाट को माना जाता है। हाइड्रोजन सल्फाइड प्रदूषक का मुख्य स्रोत क्या है? सड़ते हुए वनस्पतियों पशु पदार्थ हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं की गई? देखिए, मैथिली, संथाली, बोडो, डोगरी, ये तीन के तीनों भाषा, चारों भाषाएं जो हैं बानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा इसको संविधान में सम्मिलित किया गया था। तो उन्नीस सौ तिरानवे में से इनमें से कोई भाषा सम्मिलित नहीं की गई थी, परंतु आयोग ने बी उत्तर बी माना है, संथाली को माना है, ठीक है, जबकि इसका उत्तर इनमें से कोई नहीं है। पंचवर्षीय योजना प्रयुक्त विकास मॉडल देखें, प्रथम पंचवर्षीय योजना ये हेरोल्ड हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी, दो से मिला। द्वितीय पंचवर्षीय योजना ये महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी, चार से मिला दीजिए। तृतीय वाली जो थी ये एस चक्रवर्ती मॉडल पर थी, तो वन से मिला। चतुर्थ वाली जो थी ये अशोक रुद्र मॉडल पे थे, तीन से मिला दीजिए तो आपका क्या हो जाएगा, two four one three, two four one three, B option. अगला है दो, दो सूचियां हैं, खनिज और उद्योग जिनमें बड़े पैमाने पर इनका उपयोग किया जाता है। चूना पत्थर का उपयोग सीमेंट में करते हैं, कॉपर तांबा का बिजली के सामान में करते हैं तो वन टू, बॉक्साइट का हवाई जहाज के निर्माण में करते हैं, मैंगनीज का इस्पात में करते हैं, चार से वन टू थ्री फोर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको छोड़ दीजिए, वैसे इसका उत्तर जो है आपका सी होगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, भाषा और देश। डेनिश भाषा डेनमार्क की है, डच नीदरलैंड की, मंदारिन चीन की है, भाषा थाईलैंड की नहीं है, थाईलैंड की थाई भाषा, भाषा आपकी इंडोनेशिया की है, ठीक है, यहाँ पे डी सही नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश राज्य से प्रभावित नहीं होती है? गंडक नदी जो है आपका नेपाल से निकलती है और ये ऊपर से उत्तर प्रदेश और पटना की सीमा बनाते हुए निकल जाती है, ठीक है, इसमें से प्रवाहित नहीं होती उत्तर प्रदेश से। यहाँ पर अगला है रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसमें कौन सा गलत है, तो इसमें आपका 168 आपका सी ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, विद्युत जिस प्रकार तार से संबंधित है उसी प्रकार से पानी किससे संबंधित है, पाइप से संबंधित है, डी ऑप्शन। अगला है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, प्राथमिक ऊर्जा, ज्वरीय शक्ति प्राथमिक ऊर्जा नहीं है, ठीक है, तो ए वाला सही नहीं है। तेल और गैस वाणिज्यिक ऊर्जा है, जानवरों का गोबर गैर वाणिज्यिक ऊर्जा है, सौर ऊर्जा गैर पारंपरिक ऊर्जा है। अगला है भारतीय रेलवे के संदर्भ में निर्मित कथनों में से कौन सा या से सही है, दो कथन है। पहला है 2023 तक शत प्रतिशत विद्युतीकरण लक्ष्य प्राप्त करना, ये सही है। 2030 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन नेटवर्क सुनिश्चित करना, ये भी सही, दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है मुगल बादशाह द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम सूबेदार कौन था, तो ये मुर्शिद कुली खां था। अगला है उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत के संदर्भ में निर्मित कथनों में से कौन सा या से कथन सही है, दो कथन दिए गए हैं। पहला, इस प्रदेश के अनेक उत्खनित पुरास्थलों से वैश्विक संदर्भ में कृषि के प्राचीनतम प्रमाण प्राप्त हुए हैं, सही है। प्राचीनतम प्राप्त कृषि अन्य जौ और धान है, ये कथन आपका गलत है। पहला सही, दूसरा गलत, ए ऑप्शन हो जाएगा इसका, ठीक है। अगला है उत्तर प्रदेश के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। पहला है भारत में गन्ने गन्ने उत्पाद का सबसे बड़ा हब उत्तर प्रदेश सही है। भारत का उच्चतम दूध उत्पादक प्रदेश सही है। भारत में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं, पश्चिम बंगाल है ये, तो पहला दूसरा सही है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है ये आपका करंट का क्वेश्चन है, ठीक है, करंट का क्वेश्चन है, वैसे इसका उत्तर जो था आपका तिरुपति ए है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, देश और राजधानी। एंटीगुआ और बारबुडा की राजधानी क्या है, सेंट जॉन्स है। डोमिनिका की राजधानी सेंट डोमिंगो नहीं है, ठीक है, इसकी डोमिनिको की राजधानी सेंट डोमिंगो नहीं है, बस इतना याद रखिएगा, एक बार आप सर्च करके देख लीजिएगा क्या है। अल सल्वाडोर की सैन सल्वाडोर है, बहमास की नसाउ है। निम्नलिखित में से किस द्वीप को वादे की भूमि के, के रूप में जाना जाता है, मिंडा नाव को, मिंडा नाव को, तो आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पे दो सूचियां हैं, भारत वर्ष में अधिनियमों के नाम और किस वर्ष आए हैं। तो देखिए वन संरक्षण अधिनियम 1980 वन मिलाइए, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी दो मिलाइए, वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी तीन से मिलाइए, जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर तो चार से मिला दीजिए, वन टू थ्री फोर हो जाएगा, वन टू थ्री फोर आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है, तो दो सौ तिरपन के तहत अंतर्राष्ट्रीय समझौतों के लिए, जबकि राज्य सूची के विषयों पर जो अधिकार दिया जाता है कानून बनाने का केंद्र संसद को, वो आपका 249 के तहत होता है।
आरबीआई के पूर्व गवर्नर बिमल जलान की निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जुलाई 2021 में प्रकाशित हुई थी? The India story. कौन सी थी? The India story थी। तमरिया जनजाति भारत के निम्नलिखित किस राज्य में पाई जाती है? तमरिया जनजाति जो है आपका झारखंड में पाई जाती है। ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध भोजपुरी में लोकप्रिय कविता फिरंगिया लिखने वाले कवि का नाम क्या था? मनोरंजन था। इनका नाम मनोरंजन था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जिबूती आचार संहिता संबंधित है समुद्री डकैतों के विरुद्ध अंतर्राष्ट्रीय समूह से। बी ऑप्शन। नाइजर या रामतिल की फसल एक तेल की फसल है, इसके बीजों में तेल की मात्रा कितनी पाई जाती है? तो सैंतीस से सैंतालीस प्रतिशत, सैंतीस से सैंतालीस प्रतिशत पाई जाती है। निम्नलिखित समूह से कौन से तीन से भिन्न है? दिशा, कंपास, सुई, चुंबक। तो दिशा इसमें से भिन्न है आपका। अगला है रीजनिंग का क्वेश्चन छोड़ते जाइए। अगला है, वैसे इसका उत्तर जो है ए ऑप्शन रहेगा। इंडोनेशिया निम्नलिखित में से किस देश के साथ भूमि साझा नहीं करती? तो इसमें देखिए Timor Leste, Malaysia, Papua New Guinea करती है, परंतु ब्रुनेई से नहीं करती है, ए ऑप्शन। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति के संदर्भ में निम्नलिखित राज्यों का आरोही क्रम, छोटे से बड़े का क्रम क्या है? तो देखिए पहला अरुणाचल प्रदेश है, मेघालय है, नागालैंड, मिजोरम। अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, ये और आरोही क्रम है। अगला है दो सूचियां हैं, फल और सबसे बड़ा उत्पादक। देखिए आम का उत्तर प्रदेश है तो चार से मिलाई, लीची का बिहार है तीन से, नारियल का केरल है दो, सेब का जम्मू कश्मीर वन। तो आपका क्या हो जाएगा? Four three two one, four three two one, C option हो जाएगा, सी ऑप्शन। ठीक है, अगला है निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रयागराज उत्तर प्रयागराज उत्तर प्रदेश में के किले पर अंग्रेजों का अधिकार हुआ? तो ये हुआ सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी, सत्रह सौ सत्तानवे। भारत भारत शहरी वेधशाला ऑब्जर्वेटरी निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो यह आपका नई दिल्ली में, बी ऑप्शन। अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में किसे प्रायः कंपनी बहादुर की शान शौकत का स्थानीय प्रतिनिधि कहा जाता था? दरोगा को। ब्लॉक पॉटरी के लिए जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान से संबंधित है? निजामाबाद। निजामाबाद कहाँ पे है? आजमगढ़ में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। चार घटनाएं हैं। कर्जन वाइली की हत्या कब होती है? कर्जन वाइली की हत्या एक जुलाई दो उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ नौ में होती है। वहीं खुदीराम बोस को मृत्युदंड कब दिया जाता है? ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ आठ, ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ आठ। बाल गंगाधर तिलक द्वारा केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन किया जाता है चार जनवरी अठारह सौ इक्यासी। और अब्दुल कला, कलाम आजाद द्वारा अल हिलाल समाचार पत्र का प्रारंभ कब होता है? उन्नीस सौ बारह। तो इसमें आप क्रम लगाइए, क्या होगा? सबसे पहले आपका बाल गंगाधर तिलक द्वारा केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन अठारह सौ इक्यासी तीन से, फिर इसके बाद क्या होगा? फिर इसके बाद आपका आएगा खुदीराम बोस का, खुदीराम बोस की मृत्युदंड उन्नीस सौ आठ में दो, फिर कर्जन वाइली की हत्या आएगी उन्नीस सौ नौ, फिर सबसे लास्ट में अल हिलाल समाचार पत्र का प्रकाशन उन्नीस सौ बारह, चार हो जाएगा। तो three two one four, three two one four आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश में न्यूनतम लिंगानुपात पाया जाता है? तो ये दमन दीव में, दमन और दीव में। भारत में से सॉरी निम्नलिखित में से किस राज्य को अगस्त दो हज़ार इक्कीस में भारत सरकार द्वारा वन धन योजना के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षण राज्य के रूप में सम्मिलित सम्मानित किया गया था? ये, ये करंट का क्वेश्चन अब नहीं पूछेगा, वैसे उत्तर इसका नागालैंड है। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों में से कौन से राज्य ने सबसे कम नगरीकरण का प्रतिशत दर्ज किया है? तो यह है आपका हिमाचल प्रदेश, ठीक है। निम्नलिखित घटनाओं या योजनाओं पर विचार कर उन्हें कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है। तो देखिए सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत ये होती है आपकी कब? अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में, अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में होती है। प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की शुरुआत कब होती है? इसकी शुरुआत होती है नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन में, नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन में होती है। वहीं की विलेज स्कीम की शुरुआत कब होती है? अगस्त उन्नीस सौ बावन, अगस्त उन्नीस सौ बावन में होती है। जिला ग्राम विकास अधिकरण अभिकरण डीआरडीए की, की जिला स्तर पर स्थापना कब होती है? अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे, अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे। तो इन्हें हमें कालक्रम से लगाना है। तो सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले आपका की विलेज स्कीम की शुरुआत अगस्त उन्नीस सौ बावन, तीन से मिलाइए। फिर आपका सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत अगस्त अक्टूबर उन्नीस सौ बावन, वन से मिलाइए। फिर आपका क्या होगा? फिर इसके बाद आपका प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की संस्तुति होती है उन्नीस सौ सत्तावन, दो से मिलाइए। सबसे लास्ट में जिला ग्राम विकास अभिकरण उन्नीस सौ निन्यानवे वाला, ये चार हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा? Three one two four, three one two four, three one two four आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। पौधों में गूटी लगाने का कार्य किस उद्देश्य की पूर्ति हेतु किया जाता है? तो ये वानस्पतिक प्रसारण के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन एक पोलिनेशिया द्वीप समूह का भाग नहीं है? तो टोंगा है, तुआ, तुवालू है, ताहिती है, तिनियन नहीं है, तिनियन नहीं है, ठीक है। फोर्ट विलियम कॉलेज के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? देखिए इसकी स्थापना दस जून अठारह सौ ईस्वी को कलकत्ता के फोर्ट विलियम कॉलेज कॉम्प्लेक्स में हुई थी, फोर्ट विलियम कॉम्प्लेक्स में हुई थी लॉर्ड वेल्जली के द्वारा नहीं, कथन गलत है। ये दस जुलाई को हुई थी, दस जुलाई के द्वारा लॉर्ड वेल्जली के द्वारा, जून नहीं है जुलाई है। पहला गलत। इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य ब्रिटिश अधिकारियों को भारतीय भाषाओं की शिक्षा देना था, तो यहाँ पर पहला गलत, दूसरा सही, बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा लौह इस्पात संयंत्र नदी तट पर स्थित नहीं है? भिलाई जो है आपका नदी तट पर स्थित नहीं है। बोकारो आपका दामोदर नदी के किनारे है। जमशेदपुर जो है स्वर्णरेखा और खरकई नदी के किनारे है। भद्रावती भद्रा नदी के किनारे है। अगला निम्नलिखित खाद्य पदार्थों में से कौन सा सभी आवश्यक एमिनो अम्लों का सर्वोत्तम स्रोत है? तो यह है आपका अंडा, सी ऑप्शन। अगला है नीचे दिए गए कथन कारण का जो प्रश्न है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि को त्याग दिया था, सही है। कारण वे असहयोग आंदोलन भाग लेने चाहते थे? नहीं। जलियांवाला बाग, बाग हत्याकांड के विरोध में उन्होंने वापस किया था, तो यहाँ पर कथन सही है, कारण गलत है, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? पशु और नस्ल, भैंस की भदावरी नस्ल है, गाय की सिंधी है, बकरी की जमुनापारी है, भेड़ की थार पारकर नहीं, थार पारकर आपकी गाय की है, ठीक है। परंतु आयोग ने उत्तर इसका ए माना है, होना क्या चाहिए? डी, क्योंकि भेड़ जो है थार पारकर की नहीं, थार पारकर गाय की है। अगला है निम्नलिखित में से कौन से, कौन कौन से देश अब्राहम समझौता के हस्ताक्षर करता है? तो इजराइल, संयुक्त अरब अमीरात और बहरीन। इजराइल, संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है आपका निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही नहीं है? एक बाइट में आठ बिट्स होते हैं, एक किलो बाइट में एक हजार चौबीस बाइट्स होते हैं, एक गीगाबाइट में एक हजार चौबीस किलो बाइट में एक हजार चौबीस मेगाबाइट होते हैं। तो यहाँ पे सी वाला गलत है, एक टेराबाइट में एक हजार चौबीस गीगाबाइट सही है। पारंपरिक लोक नाट्य भांड पांथर किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है? तो यह गुजरात से, सॉरी जम्मू कश्मीर से।
निम्न राज्यों में से कौन ट्यूबवेल सिंचाई के क्षेत्र में सर्वोच्च है? तो यह है उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं? तो ये नीलम संजीवा रेड्डी दो बार रहे हैं। संगम योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? संगम योजना का मुख्य उद्देश्य जो है विकलांगों के कल्याण की वृद्धि करना। धूपगढ़ चोटी निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों में किसमें स्थित है? धूपगढ़ चोटी, धूपगढ़ चोटी जो है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित है। अगला है निम्नलिखित में से कौन ब्रेंट इंडेक्स से संबंधित है? तो ये कच्चे तेल की कीमतों, कीमतें। अगला है जून 2021 में इटली ने भारत में अपना पहला फूड मेगा पार्क निम्नलिखित में किस स्थान पर शुरू किया था? तो ये आपका फणीधर में। फणीधर में पूर्वी उत्तर प्रदेश की पहली केबल कार सेवा निम्नलिखित में किस जनपद में प्रारंभ हुई है? तो ये हुई है आपकी मिर्जापुर में। कौन सा तत्व सरसों में तेल की मात्रा बढ़ाने में अधिक उपयोगी होता है? तो यह है सल्फर। अगला है यहाँ पे डाविंसी प्लस और वेरिटस जो है ये नासा द्वारा घोषित दो नए मिशन संबंधित है। किससे? तो ये जो है आपके किससे संबंधित है? शुक्र ग्रह से। अपने समय का चर्चित उपन्यास झीनी झीनी बी, झीनी झीनी बीनी चदरिया के लेखक कौन है? तो इसके हैं अब्दुल बिस्मिल्लाह। अब्दुल बिस्मिल्लाह। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में इसके सभी नागरिकों को कौन सा न्याय प्रदान करने की व्यवस्था की गई है? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। D option. निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने साम्राज्य की सीमाओं की सुरक्षा हेतु एक विशेष सेना को नियुक्त किया? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? ईमेल इलेक्ट्रॉनिक मेल को संदर्भित करता है, W W W world wide web को, सीपीयू कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट नहीं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, ठीक है, तो सी वाला सही नहीं है। A L U arithmetic logic unit को। अगला है निम्नलिखित में से किस देश में उसकी कुल ऊर्जा आवश्यकता का निन्यानवे प्रतिशत जल विद्युत से प्राप्त होता है? तो यह है आपका नॉर्वे। निम्नलिखित में से दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान के शासनकाल में शाही महलों में हिंदू देवी देवताओं की पूजा होती थी? तो यह था नासिरुद्दीन खुसरो शाह। सी ऑप्शन। फसल चक्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही? पहला, गहरी जड़ों वाली फसलों के बाद उसी तरह की फसल उगानी चाहिए, नहीं, ये कथन आपका गलत है। दूसरा, फलीदार फसल के बिना, फलीदार फसल के बाद बिना फली वाली फसल लेनी चाहिए, ये सही है। तो पहला गलत है, दूसरा सही है, बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। देखिए, लाला हरदयाल द्वारा गदर पार्टी की स्थापना आपकी कब होती है? 1913 में। गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना कब होती है? 1905 में होती है। हिक्की के बंगाल गजट का प्रकाशन कब होता है? 1780 में होता है, 1780 में। और सर विलियम जोन्स द्वारा बंगाल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में होती है। तो क्रम लगाएंगे तो सबसे पहले हिक्की के बगल गजट का, बंगाल गजट का प्रकाशन होगा तीन, फिर आपका सर विलियम्स वाला चार, फिर इसके बाद आपका गोपाल कृष्ण गोखले दो, फिर आपका लाला हरदयाल वन। तो थ्री फोर टू वन हो जाएगा, three four two वन आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। एक किसान जिसके पास एक से दो हेक्टेयर तक जोत है जाना जाता है, ये लघु कृषक के रूप में एक हेक्टेयर से कम वाले को सीमांत कृषक कहते हैं। अगला है, ये रीजनिंग का प्रश्न है, छोड़ दीजिए इसको, परंतु इसका उत्तर आपका बी होगा 160। वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक किस संगठन द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो जर्मन वॉच के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? मनुष्य का कान सौ सॉरी एक हर्ट्ज पर सबसे सुग्राही होता है, सही है। मनुष्य की आंख लाल रंग के लिए सबसे अधिक सुग्राही होती, नहीं, हरे रंग के लिए सुग्राही होती, तो बी गलत है। सुनने की दृढ़ता एक बटे दस सेकंड होती है, दृष्टि की दृढ़ता एक बटे सोलह सेकंड होती है, ये सही है। अगला है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से कौन सा शहर मिलियन शहर नहीं है? तो देखिए आपका आगरा, प्रयागराज, मेरठ है, परंतु मुरादाबाद नहीं है, डी ऑप्शन। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? उत्तर प्रदेश के ऐतिहासिक मेले और किस स्थान पर लगते हैं? जल बिहार का मेला बुंदेलखंड, बटेश्वर का मेला पश्चिमांचल, बलदेव छठ का मेला पूर्वांचल में नहीं है, बल्कि ये हरियाणा के फरीदाबाद में होता है, तो सी वाला सही नहीं है। शुक्रताल का मेला मुजफ्फरनगर। अगला है, भारत की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो यह है आपका सेवा क्षेत्र। सबरी संकल्प अभियान का संबंध किससे है? राष्ट्रीय पोषण अभियान से। ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, छोड़ दीजिए, इसका उत्तर वैसे तीन वर्ग और अठारह त्रिभुज होगा। अगला है, संस्कृत के संस्कृति के चार अध्याय पुस्तक के लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर, बी ऑप्शन। अगला है, दो सूचियां मिट्टी और राज। जलोढ़ मिट्टी कहाँ पे? उत्तर प्रदेश, दो से मिलाइए। काली मिट्टी कहाँ मिलेगी? काली मिट्टी आपका महाराष्ट्र में, तो तीन से मिलाइए। काली मिट्टी आपकी महाराष्ट्र। लाल मिट्टी कहाँ मिलेगी? लाल मिट्टी आपकी आंध्र प्रदेश, चार से मिलाइए। और मरुस्थली राजस्थान, तो वन से मिला दीजिए, तो क्या हो जाएगा? Two three four one, two three four one, B option. अगला है, निम्नलिखित में से किस वर्ष वर्तमान उत्तर प्रदेश को प्रायः संपूर्ण क्षेत्र, उत्तर प्रदेश प्रायः संपूर्ण क्षेत्र बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग करके आगरा प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया? तो ये 1833 के 1833 ईस्वी में किया गया था। इस प्रकार से यहाँ पर हम लोगों ने पूरे प्रश्नों को सॉल्व किया। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग जो है वर्ष 2023-24 में जो आपके उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो परीक्षाएं कराई गई हैं, उन्हीं परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों को यहाँ पर देख रहे हैं। और इसी कड़ी में हम लोग जो है जो आर ओ ए आर ओ दो हज़ार इक्कीस की जो आपकी मुख्य परीक्षा कराई गई थी, तो मुख्य परीक्षा का जो GS वाला प्रश्न पत्र है उसको यहाँ पर हम लोग हल करेंगे, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। तो चलिए 120 प्रश्नों को यहाँ पर हम लोग देखेंगे। पहला प्रश्न है कि अफगानिस्तान पर आधिपत्य के समय बाबर को किसने भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण दिया था? तो दौलत खान ने। डेथ इन बनारस पुस्तक के लेखक कौन है? तो जोनाथन पैरी है। वहीं अगला है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक जो नाम होता है वो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का कैल्शियम बाइकार्बोनेट नहीं होता, कैल्शियम बाइकार्बोनेट जो है वो बेकिंग सोडा का होता है, जबकि प्लास्टर ऑफ पेरिस का कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट होता है। तो इस प्रकार से बी वाला सही नहीं है। Washing powder sodium carbonate, baking soda जो होता है वो आपका सोडियम बाइकार्बोनेट होता है।
आगे चलते हैं, अगला है दो सूचियां हैं ऑस्ट्रेलिया के प्रांत और राजधानी शहर। देखिए न्यू साउथ वेल्स की राजधानी क्या रही है? न्यू साउथ वेल्स की राजधानी सिडनी रही है। दो से मिलाई क्वींसलैंड की राजधानी आपकी ब्रिस्बेन रही है। विक्टोरिया की राजधानी, विक्टोरिया की राजधानी मेलबर्न रही है। चार से मिलाइए पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी जो है वो पर्थ रही है। तीन से मिला दीजिए तो two one four three, two one four three आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है दो सूचियां संगठन और उनके स्थापना वर्ष को यहाँ पर हमें सुमेलित करना है। तो देखिए आपका ललित कला अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में, ललित कला अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में होती है। संगीत नाटक अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ बावन में होती है। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में होती है, उन्नीस सौ उनसठ में होती है। सांस्कृतिक संसाधन एवं प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में होती है। तो चार से मिला दीजिए वन टू थ्री फोर हो जाएगा, वन टू थ्री फोर अर्थात ए ऑप्शन हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा संगीत नाटक अकादमी की स्थापना ललित कला अकादमी से पहले होती है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित बाघ अभ्यारण्य या टाइगर रिजर्व में कौन सा मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? देखिए अमनगढ़ जो टाइगर रिजर्व है ये आपका उत्तर प्रदेश में, जबकि अन्य बांधवगढ़, कान्हा, संजय दुबरी ये आपका मध्य प्रदेश में है। निम्नलिखित में से कौन सा कोयला आधारित बिजली संयंत्र उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है, स्थित है ये बताना है। देखिए डारली पाली जो है ये उड़ीसा का है, दादरी और सिंगरौली ये उत्तर प्रदेश का है, तो ये दो और तीन बी ऑप्शन हो जाएगा। विंध्याचल मध्य प्रदेश का है। देखिए उत्तर प्रदेश में एनटीपीसी के जो है पांच पांच कोयला आधारित बिजली संयंत्र है, जिसमें से आपके दो यही हैं दादरी और सिंगरौली। इसके अतिरिक्त तीन जो है रिहंद है, ऊंचाहार और टांडा। ठीक है, दा, सिंग, दादरी, सिंगरौली, रिहंद, ऊंचाहार, टांडा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? पशु और नस्ल में गाय की पशु है देवनी, बर्बरी जो है बकरी की है, भदावरी भैंस की है, गिर जो है भेड़ की नहीं बल्कि गाय की है, तो डी ऑप्शन सही नहीं है। अगला है कि रास पंचाध्यायी, रास पंचाध्यायी पुस्तक जो है ये इसके रचयिता नंददास हैं, रास पंचाध्यायी के नंददास हैं, चैतन्य भागवत के, चैतन्य भागवत के जो हैं आपके वृंदावन दास हैं। ठीक है, रास पंचाध्यायी के नंददास हैं, चैतन्य भागवत के वृंदावन दास हैं, चैतन्य भागवत के वृंदावन वृंदावन दास हैं, चैतन्य मंगल के जयानंद हैं, चैतन्य मंगल के जयानंद हैं, दो से मिला दीजिए। और भक्ति रत्नाकर के, भक्ति रत्नाकर के नरहरि चक्रवर्ती हैं, चार से मिला दीजिए, तो three one two four, three one two four C option. अगला निम्नलिखित में से कौन सा आहार समूह मनुष्य के शरीर को अधिकतम ऊर्जा प्रदान करता है? तो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन, तो सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर आपका। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित सॉरी तीन गोल, तीन गोल में सम्मेलनों में भाग लेने वाले भारतीय लेने वाले भारतीय निम्नलिखित नेताओं में से कौन थे? तो ये थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर. अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा देश बाल्टिक सागर के तट पर स्थित है? देखिए लताविया पोलैंड ये स्थित है, लताविया रूस भी स्थित है, स्वीडन और रूस भी स्थित है, परंतु स्वीडन और नॉर्वे नहीं। स्वीडन तो आपका टच कर, करता है परंतु नॉर्वे नहीं करता है। ठीक है, यहाँ पे डी वाला सही नहीं है। अगला है निम्नलिखित में से तो ये आपका 2021 का करंट अफेयर छोड़ दीजिए इसको। अगला है हिमालय में त्रिशूल शिखर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है? दो कथन यहाँ पे, पहला यह उत्तराखंड के बागेश्वर जिले में स्थित सही है। दूसरा यह चोटी 7500 मीटर से भी अधिक ऊंची है, नहीं ये कथन गलत है क्योंकि ये ये चोटी जो है 7120 मीटर ऊंची है। तो पहला सही दूसरा गलत, ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन एक स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र का उपभाग नहीं, तो सागरीय पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र के तहत नहीं आएगा, ठीक है, वो जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के तहत आएगा, तो बी ऑप्शन हो गया। अगला है जनवरी 2022 में घोषित, तो ये आपका करंट का छोड़ दीजिए, ये ध्यान रखिएगा जो ये राष्ट्रीय जल पुरस्कार पहली बार जो दिया गया था, पहला संस्करण 2018 में दिया गया था। अगला है कि भारत के संविधान के भाग नौ ए में, नाइन ए में निम्नलिखित में निम्नलिखित क्षेत्र की स्थानीय स्वशासन की इकाई को संवैधानिक आधार प्रदान किया गया, तो शहरी क्षेत्र को दिया गया, यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा, ग्रामीण क्षेत्र को भाग नौ में दिया गया है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा जैव डीजल पौधा है, तो जेट्रोफा है। अगला है मंदसौर प्रशस्ति किस शासक की उपलब्धियों का विवरण प्रस्तुत करता है, तो कुमारगुप्त प्रथम की उपलब्धियों का। अगला है पार्वती अर्गा, पार्वती अग्रा सॉरी अर्गा रामसर स्थल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दो कथन है, यह उत्तर प्रदेश गोंडा जिले में स्थित सही है। दूसरा एक पक्षी अभ्यारण्य, ये भी सही, दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना निम्नलिखित में किस स्थान पर हुई थी? पौंडीचेरी में हुई थी। कहाँ पर? पौंडीचेरी में। स्वच्छ सर्वेक्षण दो हजार इक्कीस, तो ये भी करंट का क्वेश्चन है, छोड़ दीजिए, इसमें आपका छठा स्थान प्राप्त हुआ था। निम्नलिखित में कौन सी नदी घाटी या बेसिन क्षेत्रफल में सबसे बड़ी है, तो इसमें से महानदी है, बी ऑप्शन हो जाएगा आपका। अगला है यहाँ पे दो सूचियां, वैज्ञानिक नाम और उनका कार्यक्षेत्र क्या रहा है। बीरबल साहनी का कार्यक्षेत्र जीवाश्म वनस्पति विज्ञान रहा, तीन से मिलाइए। केसी मेहता का पादप रोग विज्ञान, केसी मेहता का, तो चार से मिला दीजिए। पी महेश्वरी का संबंध जो है इनका भ्रूण, भ्रूण विज्ञान से रहा, दो से। एम एस स्वामीनाथन का हरित क्रांति से वन मिला दीजिए, तो three four two one, three four two one B option हो जाएगा। अगला है उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश कृषि विविधीकरण परियोजना यूपी डास आयोजित प्रायोजित की गई किसके द्वारा? तो विश्व बैंक के द्वारा। अगला है उत्तर प्रदेश में कृषक समृद्धि आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? 2017 में। शेरशाह सूरी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा ऐसे कथन सही है? दो कथन है, वह एक शानदार प्रशासनिक व्यवस्था के निर्माता थे, सही है। हालांकि एक शासक के रूप में उनके गुण युद्ध के मैदान पर उनकी जीत से अधिक उल्लेखनीय नहीं है, ये कथन गलत है, पहला सही है दूसरा गलत है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में निम्नलिखित में किस स्थान पर भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन किया गया था? तो हैदराबाद में, तेलंगाना के हैदराबाद में। दिल्ली के पुराने किले के भीतर बनी मस्जिद किला कोहना का निर्माण किसने किया था? तो शेरशाह सूरी ने किया था। अगला है India state of forest, India state of forest report 2021 के अनुसार कितने राज्यों या केंद्र प्रदेशों में उनके भौगोलिक क्षेत्र का 33% से अधिक क्षेत्रफल वन आच्छादित है? तो सत्रह सत्रह राज्य और केंद्र प्रदेशों के, ठीक है। दिसंबर 2021 में निम्नलिखित में किसे टाइम पत्रिका द्वारा एथलीट ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया गया था? सिमोन बाइल्स। ठीक है, ये 2021 का तो टाइम्स के द्वारा जो एथलीट ऑफ द ईयर 2023 घोषित किया गया है, 2023 को किसे दिया गया है? लियोनेल मेसी को, और ये पहले फुटबॉलर है लियोनेल मेसी, अर्जेंटीना के हैं। अगला निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उन्हें कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। नाबार्ड की स्थापना कब होती? उन्नीस सौ बयासी में होती। कब होती? उन्नीस सौ बयासी में। स्वयं सहायता समूह का बैंक लिंकेज कार्यक्रम उन्नीस सौ बानवे तिरानवे का, उन्नीस सौ बानवे तिरानवे का किसान क्रेडिट कार्ड योजना उन्नीस सौ की है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना 1975 की। तो सबसे पहले क्या होगा, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना होगी, चार से मिलाइए। फिर इसके बाद आपका नाबार्ड की स्थापना होगी उन्नीस सौ बयासी में। इसके बाद स्वयं सहायता समूह का बैंक लिंकेज कार्यक्रम होगा उन्नीस सौ बानवे तिरानवे का, दो से मिला दीजिए, ठीक है। फिर सबसे लास्ट में किसान क्रेडिट कार्ड की योजना उन्नीस सौ अट्ठानवे की आएगी, तीन हो जाएगा, four one two three, four one two three आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में आयोजित भारत के राष्ट्रीय युवा महोत्सव के संदर्भ में, चूंकि देखिए करंट है जनवरी 2022 का, तो हम लोग इसको अपडेट करके देखते हैं। जनवरी हम लोग जो 2023 का राष्ट्रीय युवा महोत्सव है और 2024 का जो राष्ट्रीय युवा महोत्सव है, उन दोनों के बारे में हम लोग यहाँ बात करेंगे। देखिए देखिए ये जो है आपका बाईस बीसवां नहीं बल्कि आपका पच्चीसवां था। अब हम लोग 2023 की बात करें तो 2023 में जन, आपका जनवरी 2023 में छब्बीसवां छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव जो है वो कहाँ मनाया गया? कर्नाटक के हुबली में मनाया गया। और 2023 में राष्ट्रीय युवा दिवस की जो 12 जनवरी को मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर, उसकी थीम क्या थी? विकसित युवा विकसित भारत, विकसित युवा विकसित भारत। ये बात हो गई 2023 की। अब हम लोग बात कर लेते हैं 2024 की, चूंकि हम लोग 2024 में हैं तो 2024 की यदि बात करेंगे हम लोग तो देखिए 2024 में सत्ताईसवां सत्ताईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव मनाया गया, कहां पर? महाराष्ट्र के नासिक में। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। और 2024 में जो राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम थी वो क्या थी? It's all in the mind, it's all in the mind, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है भारत सरकार ने protection of plant varieties and forms right अधिनियम निम्नलिखित में किस वर्ष पारित किया था? तो इसे 2001 में। कब? 2001 में। अगला है नवंबर 2021 में, तो ये भी देखिए आपका 2021 का, चूंकि अभी लेटेस्ट जो है यही आया है, इसके बाद अभी तक नहीं आया, ठीक है। तो इसको एक बार देख लेते हैं। नवंबर 2021 में नीति आयोग द्वारा घोषित सतत विकास लक्ष्य शहरी सूचकांक और डैशबोर्ड 2021-22 में निम्नलिखित में से कौन सा शहर शीर्ष तीन स्थानों में शामिल नहीं था? कोयम्बटूर था, चंडीगढ़ था, शिमला था, दो, दो और थे, परंतु इसमें इंदौर शामिल नहीं है, ठीक है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन, नाइनटीन फिफ्टी टू में हुआ था। अगला है भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो लखनऊ में है। सिडबी का स्थापना कब हुई थी? 2 अप्रैल 1990 को हुई थी। आगे बात करते हैं रिंगलमैन स्केल का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके घनत्व को मापने में करते हैं? तो धुएं के घनत्व को मापने के लिए। एक किताब के संदर्भ में निम्नलिखित सूचना दी गई है, पांच सूचना दी गई है, इनको क्रम लगाना है। सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले आपका इसमें सबसे पहले शीर्षक होगा, फिर शीर्षक के बाद क्या होगा? विषय सूची होगी, विषय सूची के बाद क्या होगा? प्रस्तावना होगा, प्रस्तावना के बाद अध्याय आएगा, अध्याय के बाद अनुक्रमणिका आएगी, अनुक्रमणिका आएगी, ठीक है, अर्थात इंडेक्स आएगा सबसे लास्ट में। तो ये क्या हो जाएगा? Five two one three four, five two one three four आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में नहीं पाई जाती है? देखिए चेरो, गोंड, खरवार पाई जाती है, परंतु सहरिया जनजाति जो है ये ललितपुर में पाई जाती है। गंगा नदी उत्तर प्रदेश के किस जनपद में प्रवेश करती है? बिजनौर में प्रवेश करती है। संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद के अंतर्गत संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान किसमें किया गया? अनुच्छेद 108 में किया गया है। वहीं निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तानी संगीत के क्षेत्र में महान विभूति नहीं थे? राजा मानसिंह तोमर, तानसेन, सदारंग और अदारंग ये थे, परंतु माल गुर्जरी ये क्या है? ये एक गायन राग है, ना कि किसी विभूति का नाम है। भारत के संविधान की निम्नलिखित अनुसूची में तीन विधा, विधा सूचियों का, तीन विधा सूचियों का प्रावधान किसमें है? भाग सात में किया गया है। तीन अनुसूचियों के बारे में बात करते हैं, संघ सूची, सॉरी, तीन सूची के बारे में, संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची। अगला है 1926 में गठित लोक गठित नौजवान सभा का प्रारंभिक सदस्य कौन नहीं थे? तो यशपाल, भगत सिंह, छबीलदास थे। भगत सिंह के द्वारा इसको स्थापित किया गया था, परंतु इसमें अंबिका चक्रवर्ती शामिल नहीं थे। ए ऑप्शन। अगला है सुगमता सूचकांक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ऐसे कथन सही है? पहला, यह सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के प्रदर्शन को आंकलित करने का तरीका है, सही है। या भारत में एमएसएमई हेतु व्यापार सुगमता को अंकलित करता है, ये कथन आपका सही नहीं। पहला सही, दूसरा गलत, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है कौन सा विटामिन जल में घुलनशील होता है? देखिए विटामिन बी और सी दोनों ही जल में घुलनशील होते हैं और बाकी अन्य जो होते हैं बी और सी को छोड़ के वो वसा में घुलनशील होते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। यदि पूछा जाए कौन से जल में घुलनशील है तो बी और सी, कौन से वसा में घुलनशील नहीं है तो बी और सी ही होगा। तो यहाँ पर आपका बी और सी दोनों ही ऑप्शन सही हो जाएगा। डॉप्शन इकाई में निम्नलिखित में से क्या मापा जाता है? तो उससे आप जो है ओजोन सांद्रता, ओजोन कंसंट्रेशन को मापते हैं। अगला निम्नलिखित में से कौन कौन जो है उन्नीस सौ उनतीस में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के अध्यक्ष थे? तो जवाहरलाल नेहरू। यहाँ ध्यान रखिएगा, एक सेकेंड, यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1920 में हुई थी, ठीक है, 1920 में हुई थी बंबई में। और उसके पहले अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय थे। बालकास झील निम्नलिखित देशों में से किसमें स्थित है? तो कजाकिस्तान में स्थित है। निम्नलिखित मध्य पाषाणिक स्थलों को भौगोलिक दृष्टि से पश्चिम से पूर्व के क्रम में व्यवस्थित करना। देखिए पैसरा कहाँ है? पैसरा बिहार में है, पैसरा आपका बिहार में। लिखिया कहाँ है? लिखिया उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में। बीरभानपुर पश्चिम बंगाल में। महदहा जो है आपका उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ में। तो सबसे सबसे पश्चिम में कौन सा आएगा? उत्तर प्रदेश का प्रतापगढ़ आएगा, ठीक है, तो महदहा आ जाएगा। फिर इसके बाद उत्तर प्रदेश से लिखैया आएगा जो कि मिर्जापुर में है, दो आ जाएगा। फिर आपका बिहार वाला आ जाएगा, पैसरा वन आ जाएगा। फिर सबसे लास्ट में बीरभानपुर पश्चिम बंगाल चला जाएगा, तीन। तो फोर टू वन थ्री हो जाएगा, four two one three, four two one three C option हो जाएगा। अगला है, दो सूचियां हैं, इन्हें सुमेलित करना है। देखिए इसमें से विटामिन, विटामिन कौन सा है? कैरोटीन, कैरोटीन विटामिन है, दो से मिलाइए। एंजाइम कौन सा है? एंजाइम, एंजाइम आपका पेप्सिन है। हार्मोन कौन सा? प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन है। प्रोटीन कौन सा है? केराटिन, केराटिन प्रोटीन है। तो तीन से मिला दीजिए, two one four three, two one four three, two one four three आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, फिर से दो सूचियां दी गई हैं, स्थल और संबंधित तीर्थंकर की। श्रावस्ती जो है ये संबंधित है संभवनाथ जी से, श्रावस्ती संभवनाथ से। काकंदी, काकंदी जो है सुविधानाथ से, श्रावस्ती संभवनाथ से है, श्रावस्ती जो है संभवनाथ, काकंदी जो है सुविधानाथ। अयोध्या जो है ऋषभनाथ से, अयोध्या आपका ऋषभनाथ से। पभोषा पदम प्रभु से, पभोषा पदम प्रभु से, ठीक है, पासे पभोषा पासे पदम प्रभु, इस तरह कनेक्ट कर सकते हैं आप। तो दो से मिला दीजिए, four three one two, four three one two, C option हो जाएगा यहाँ पर आपका।
अगला है निम्नलिखित में से किस एक शहर को स्वच्छ सर्वेक्षण, तो ये भी आपका करंट का क्वेश्चन छोड़ दीजिए, इसका उत्तर अलीगढ़ ए था। रीजनिंग के क्वेश्चन छोड़ दीजिए, इसका उत्तर आपका वैसे सी है अट्ठाईस। अगला है अठारह सौ नौ में राजा रा, राजा राम मोहन राय ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक गिफ्ट टू मोनोथिस्ट निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखी थी? तो ये उन्नीस अठारह सौ नौ में इन्होंने जो है फारसी भाषा में लिखी थी। निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप हार्मोन है? साइटोकाइनिन। पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करते हैं? नाइट्रेट के रूप में लेते हैं। अगला है दो सूचियां, बादशाह और उनके दीवान। अकबर का बादशाह, अकबर का दीवान कौन था? मुजफ्फर खान था। अकबर का मुजफ्फर खान था। जहांगीर का कौन था? गियास बेग एतमादुद्दौला। अकबर का मुजफ्फर खान, जहांगीर का गियास बेग एतमादुद्दौला वन। शाहजहां का कौन था? शाहजहां का आपका सादुल्ला खां था। शाहजहां का सादुल्ला खां था। औरंगजेब का जो था असद खां था। औरंगजेब का असद खां था। दो से मिला दीजिए, three one four two, three one four two, D option हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमिलित नहीं संस्थान और अवस्थिति? राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र, national centre of organic farming, ये गाजियाबाद में है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, Indian Institute of pulses pulses research Kanpur में है। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, Indian Institute of Vegetable Research Gorakhpur में नहीं बल्कि बनारस में है। तो यहाँ पे सी गलत है। वहीं डी भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, Indian Institute of Sugar Cane Research Lucknow में है। नवंबर 2021 में इंटरपोल के अध्यक्ष बने अहमद नसर अल रईसी निम्नलिखित में किस देश से संबंधित है? ये संयुक्त अरब अमीरात के रहे हैं। अगला निम्नलिखित में से कौन सी फसल मूल्य नियंत्रण हेतु तो भारत सरकार के मूल्य स्थिरीकरण कोष के अंतर्गत संरक्षित नहीं है? गेहूं है, चावल है, परंतु आलू नहीं है। वाणिज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा यह सही है? पहला, यह व्यवसाय का क्षेत्र है जो विनिमय की सुविधा के लिए सभी बाधाओं को दूर करने में सहायता करता है। सही है, उपभोक्ताओं तक उपभोग उत्पादों को वितरित करने के कारकों से संबंधित है। दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार तेईस को किसके अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो मोटे अनाज वाली फसलों के। निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष भू वृक्ष भूमध्य सागरीय वनों में नहीं पाया जाता? तो सागौन या सागवान नहीं पाया जाता, क्योंकि यह जो है उष्णकटिबंधीय वनों का पेड़ है। ओक, चेस्टनट, जैतून ये भूमध्य सागरीय वनों में पाए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मैंग्रोव क्षेत्र गोदावरी नदी के डेल्टा पर अवस्थित है? कोरिंगा है, कोरिंगा है। ठीक है, ये सुंदरवन के बाद दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव क्षेत्र है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा रामसर आर्द्रभूमि स्थल भारत के किसी राज्य में स्थित है? राज्य में स्थित है। देखिए होकेरा जो है आपका जम्मू कश्मीर संसदीय प्रदेश, त्सोमरीर झील लद्दाख संसदीय प्रदेश, वुलर झील जम्मू कश्मीर संसदीय प्रदेश, परंतु पॉइंट कैलिमर वन्यजीव और पक्षी अभयारण्य तमिलनाडु में जो कि राज्य है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे। अगला है यदि किसी समय राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो जाए तब राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करेगा? तो भारत के प्रधान न्यायाधीश। वर्ष 2020 का प्रथम दिन, तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसका उत्तर वैसे सी होगा, शनिवार होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उनको कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। प्रोजेक्ट हाथी आपका उन्नीस सौ बानवे में आता है, जैव विविधता अधिनियम 2002 का है, ठीक है, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर का है और प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर का है। तो आप अब क्रम में लगा दीजिए, तो सबसे इसको क्रम से लगाना ना, सबसे सबसे पहले क्या आएगा? वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर का तीन, फिर प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर, प्रोजेक्ट हाथी वन, अब सबसे लास्ट में जैव विविधता अधिनियम दो हज़ार दो, तो दो आ जाएगा। Three four one two, three four one two आपका ये ऑप्शन हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में कौन सा देश मध्य पूर्व का हिस्सा नहीं है? देखिए जॉर्डन, इजराइल, लेबनान, सीरिया, तुर्की, ये सभी के सभी जो है मध्य पूर्व का हिस्सा है, तो इसलिए ये क्वेश्चन ही गलत है। अगला है पाकिस्तान में ग्वादर बंदरगाह निम्नलिखित में से किस प्रांत में स्थित है? तो बलूचिस्तान में है। कहाँ पे है? बलूचिस्तान में है। उन्नीस अठारह सौ सत्रह में डेविड हेयर द्वारा प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना कहाँ की गई थी? कलकत्ता में की गई थी। एक जनवरी करंट का क्वेश्चन, वो रीजनिंग का क्वेश्चन छोड़ दीजिए, ये वैसे इसका उत्तर सी होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में किस सिद्धांत पर रॉकेट काम करता है? तो ये संवेग संरक्षण या मोमेंटम कंजर्वेशन के सिद्धांत पे कार्य करता है। अगला है दो सूचियां हैं, स्मारक और निर्माता। अटाला देवी मस्जिद का निर्माण किसने किया था? तो इसका निर्माता इब्राहिम शाह सरकी था। अटाला देवी मस्जिद इब्राहिम शाह सरकी। छोटा सोना मस्जिद, छोटा सोना मस्जिद का जो निर्माण कराया था वो वली मोहम्मद था। चार से मिला दीजिए कदम रसूल, कदम रसूल, इसका संबंध नुसरत शाह से है, वन से मिलाइए। अदीना मस्जिद पांडुआ, अदीना मस्जिद पांडुआ ये है सिकंदर शाह, तीन से मिलाइए। देखिए अटाला देवी मस्जिद, अटाला देवी मस्जिद इब्राहिम शाह शर्की हैं, छोटा सोना मस्जिद वली मोहम्मद है, कदम रसूल जो है, कदम रसूल ये नुसरत शाह हैं, अदीना मस्जिद पांडुआ ये सिकंदर शाह हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से two four one three, two four one three, two four one three आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है रीजनिंग का क्वेश्चन है, छोड़ दीजिए, इसका उत्तर वैसे 94 सी ऑप्शन होगा। अगला है निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उनके काल, उनको कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। चार घटना है, आमेर की राजकुमारी से अकबर का विवाह कब होता है? ये होता है आपका कब? पंद्रह सौ बासठ में, पंद्रह सौ बासठ में होता है। तुकारोई का युद्ध कब होता है? तुकारोई का युद्ध पंद्रह सौ पचहत्तर में होता है। मालवा पर मुगल का आक्रमण कब होता है? पंद्रह सौ इकसठ में होता है। उड़ीसा पर कर्रानी की, कर्रानी की विजय कब होती है? पंद्रह सौ सड़सठ, अड़सठ में होता है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले मालवा पर मुगल आक्रमण होगा, सबसे पहले मालवा पर मुगल आक्रमण होगा पंद्रह सौ इकसठ में। फिर आपका आमेर की राजकुमारी से विवाह होगा अकबर का बासठ में, फिर तुकारोई का युद्ध होगा और सबसे लास्ट में उड़ीसा पर कर्रानी का, कर्रानी की विजय होगी। नहीं नहीं नहीं, थोड़ा सा गड़बड़ है। ये तीसरे नंबर पर उड़ीसा पर कर्रानी की विजय होगी क्योंकि ये पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ का है, तो चार हो जाएगा। और सबसे लास्ट में तुकारोई का युद्ध पंद्रह सौ पचहत्तर में है, तो दो हो जाएगा। Three one four two, three one four two आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बात करते हैं, स्पेशल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम एडीपी NITI Aayog ने कब प्रारंभ किया था? जनवरी 2018 में, सी ऑप्शन। अगला है भूटान, ये 2021 का क्वेश्चन है करंट अफेयर का। तो देखिए भूटान ने जो है प्रधानमंत्री मोदी को जो है order of the Druk Gyalpo प्रदान किया था, तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है भारत के संविधान के अनुच्छेद 300 के अनुसार भारत की सरकार का कानूनी नाम क्या है? The the union of India है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग की नियुक्ति संबंधित है? तो आपका आर्टिकल 280। भारत की संसद को कानून निर्माण की शक्ति निम्नलिखित के लिए प्राप्त है, भारत के संघ के लिए, भारत का प्रदेश या उपप्रदेश डोमिनियन के लिए, विश्व में कहीं भी रहने वाले भारतीय नागरिकों उनकी संपत्ति के लिए, तीनों के लिए। तो one two three D option हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शहर स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 का आंकड़ा है, तो इसको छोड़ दीजिए, करंट का क्वेश्चन है। अगला है अफ्रीका, अफ्रीका में, अफ्रीका में विक्टोरिया झील के संदर्भ में, विक्टोरिया झील के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है? दो, दो कथन है। पहला, यह झील चार देशों से घिरी है, नहीं तीन देशों से, केन्या, तंजानिया, युगांडा से। तो पहला कथन गलत हो गया। दूसरा, यह अफ्रीका भ्रंश घाटी में स्थित सही है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा केवल दो। ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, छोड़ दीजिए, इसका उत्तर वैसे बारह है। अगला है व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ऐसे सही है? पहला, यह मांग और आपूर्ति दोनों का प्रतिनिधित्व करता है, सही है। यह केवल मांग पक्ष संबंधित नहीं, गलत है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः प्राप्त होती है किससे? जीवाणुओं से, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए, मक्का, नरमंजरी निकालना, मूंगफली खूट बनाना, खूटी बनाना, काबुली चना का संबंध जो है किले निकालना से नहीं है, तंबाकू का शीर्ष कर्तन से है, तो यहाँ पे सी वाला गलत है। अगला है ये करंट का क्वेश्चन जनवरी 2022 का, छोड़ दीजिए। निम्नलिखित में से कौन स्वाधीनता पूर्व भारत का राष्ट्रवादी कवि नहीं था? तो इसमें से आपका शिव कुमार बटालवी, रंगलाल, नवीन चंद्र सेन, हेमचंद बनर्जी ये लोग थे, परंतु शिव कुमार बटालवी स्वाधीनता पूर्व के नहीं थे, ठीक है, ये स्वाधीनता बाद के रहे हैं। अलास्का के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दो कथन है, यह संयुक्त राज्य अमेरिका का तेल उत्पादक राज्य सही है, इसे अठारह सौ सड़सठ में रूसियों से खरीदा गया था, दो के दोनों कथन सही है, इसलिए C option one and two. अगला है जनवरी 2022 में निम्नलिखित में से किसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के दसवें अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? एम एस सोमनाथ, वर्तमान में भी यही अध्यक्ष हैं, ठीक है, एस सोमनाथ, ध्यान रखिएगा। उद्यमिता को बढ़ावा देने हेतु योजना स्टैंड अप इंडिया संबंधित है किससे? महिला एवं एस सी एस टी से संबंधित है। इसको कब लाया गया था? 2016 में लाया गया था। यह योजना आपकी 2016 में आई थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला है दिसंबर 2021 में, तो ये दिसंबर का करंट का क्वेश्चन छोड़ दीजिए, आगे बढ़ते हैं। रीजनिंग का क्वेश्चन है, ये भी छोड़ दीजिए, इसका उत्तर वैसे 64 होगा सी। निम्नलिखित में से कौन प्रथम सफल क्लोन्ड जानवर है? तो भेड़ है ये। आगे बढ़ते हैं, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में वित्तीय संस्थानों हेतु केंद्रीय बजट 2020-21 में, तो 2020-21 का है, विनिवेश का लक्ष्य कितना रखा गया था? ये था आपका दो दशमलव एक, एक लाख करोड़, तो इसलिए गलत है, मतलब इसमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है केंद्रीय औषधि एवं सगंध पौध संस्थान, या इंग्लिश में कहें central institute of medicinal and aromatic plants, कहाँ पर है ये संस्थान? तो ये लखनऊ में है, ठीक है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। इंडोनेशिया के संदर्भ में दो कथन दिए गए, पहला इसमें पंद्रह हजार से अधिक द्वीप शामिल है, सही है। इसमें पंद्रह सौ से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी, दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। ये दिसंबर 2021 का है, तो ये करंट का क्वेश्चन छोड़ दीजिए। हल्दी भूमिगत तनों का उदाहरण है जिसे कहते हैं, इसे राइजो राइजोबोम कहते हैं, राइजोम। कोलेस्ट्रॉल निम्नलिखित में से क्या है? स्टेरॉयड है, ये ऑप्शन हो जाएगा। भारत में राष्ट्रीय उद्यानों एवं वन्यजीव अभ्यारण्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? दो कथन है, पहला राष्ट्रीय उद्यानों की सबसे अधिक संख्या मध्य प्रदेश में है, सही है। वन्यजीव अभ्यारण्यों की सबसे अधिक संख्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, ये भी सही है, दो के दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है खान खान मंत्रालय की 2020-21 की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से दो राज्य भारत में बॉक्साइट के प्रमुख उत्पादक हैं? तो इसमें से आपका जो है कौन सा है? उड़ीसा है और गुजरात है। उड़ीसा गुजरात वन एंड फोर हो जाएगा तो आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। ऊर्जा क्षेत्र पर ब्याज भुगतान भार कम करने हेतु तो भारत सरकार ने कौन सी योजना प्रारंभ की? उदय योजना 2015 में लाई गई थी। अगला है, यहाँ पे रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको छोड़िए, यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा दस। अगला है, पॉलीथीन बनाने में निम्नलिखित में से किस गैस का उपयोग होता है? एथिलीन का होता है, ए ऑप्शन। भारत के संविधान के अनुसार केंद्र की कार्यपालिका शक्ति नहीं निम्नलिखित में निहित होती है राष्ट्रपति में, तो ए ऑप्शन हो जाएगा केवल एक। अगला है यहाँ पर न्यूनतम आयु अर्हता और ऑफिस या पद किसके लिए? 21 वर्ष जो होता है पंचायत सदस्य के लिए होता है, दो से मिले पच्चीस वर्ष। ये राज्य विधानसभा सदस्य के लिए होता है, तीन से मिले तीस वर्ष। राज्य विधान परिषद सदस्य के लिए होता है चार से मिले और पैंतीस वर्ष जो है आपका भारत के राष्ट्रपति के लिए वन से मिला दीजिए तो two three four one, two three four one A option हो जाएगा आपका। अगला है प्रशांत महासागर में स्थित गैलापागोस द्वीप समूह के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है? देखिए पहला, इनकी उत्पत्ति ज्वालामुखी गतिविधि के द्वारा हुई है, सही है। ये दक्षिण अमेरिकी राष्ट्र पेरू का हिस्सा नहीं, ये इक्वाडोर का हिस्सा, दक्षिण अमेरिकी राष्ट्र इक्वाडोर का हिस्सा, पहला सही दूसरा गलत, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है भारत सरकार के कृषि सहयोग एवं किसान कल्याण विभाग की वार्षिक रिपोर्ट 2020-21 के अनुसार भारत विश्व में निम्नलिखित में किन फलों का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो आम और पपीते का, आम और पपीता दो और चार, डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है आपका, नटराज नृत्य के भगवान की मूर्ति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है? यहाँ पे दो कथन है, यह मूर्ति नृत्य करते हुए चार हाथों वाले शिव का प्रतिनिधित्व करती है, सही है। अपने दाएं कान में वह एक पुरुष का कुंडल पहने है, बाएं में एक महिला का, दो के दोनों कथन सही हैं। अपने दाएं कान में एक पुरुष का कुंडल, बाएं में एक महिला का। अगला है रीजनिंग का क्वेश्चन को छोड़ दीजिए, वैसे इसका उत्तर चार सौ, चार हजार चार सौ इक्यावन होगा। अगला है जिस प्रकार भाग संपूर्ण से संबंधित उसी प्रकार चाप के संबंधित, चाप जो है परिधि से संबंधित है, सी ऑप्शन। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद लखनऊ में स्थित है, ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है यूरोप में राइन नदी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है? दो कथन दिए गए हैं। पहला है राइन नदी उत्तरी जर्मनी के औद्योगिक गतिविधियों के लिए एक महत्वपूर्ण मार्ग है, नहीं उत्तरी जर्मनी नहीं है बल्कि यह दक्षिणी जर्मनी है, ठीक है। तो पहला गलत है। दूसरा रॉटरडम का बंदरगाह राइन नदी के मुहाने पर है, तो ये सही है। तो पहला गलत दूसरा सही, बी ऑप्शन हो जाएगा। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला के बारे में बात करें 2021 का, तो ये 2021 का है, ये छोड़ दीजिए, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए। करंट का देख लीजिएगा कि भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 में कहाँ हुआ था, ठीक है। अगला है भारत के प्रथम जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना कब लागू की गई? 2008 में। अगला है निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं, स्थान और उत्तर प्रदेश का जिला बटेश्वर जो मेला होता है आगरा में है, बटेश्वर आगरा में, देवाश्री बाराबंकी में, ना कि जौनपुर में। तो यहाँ पे बी वाला सही नहीं, संकिसा फर्रुखाबाद में, बिठूर कानपुर में। तो इस प्रकार से हम लोगों ने यहाँ पे इस इन प्रश्नों को देखा जो आपके आगामी प्रश्नों के लिए, आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।